Hello everyone, welcome to Shree Academy. आज हम लोग ईवीएस की मैराथन क्लासेस करने जा रहे हैं, तो उसमें हम लोग पूरा कॉन्सेप्ट का ओवरव्यू पूरा देखेंगे सारे चैप्टर्स का, और उसके साथ ही हम लोग प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस भी करेंगे। ठीक है, तो आइए चलते हैं हम लोग आज मैराथन क्लास में। तो आज का जो पहला टॉपिक है वो है Components of Environment. तो सबसे पहले हम लोग समझ लेते हैं कि Environment होता क्या है। Environment को एक्चुअली हम लोग हिंदी में बोलते हैं पर्यावरण। ठीक है, तो पर्यावरण होता क्या है पहले इसको जानना जरूरी है। पर्यावरण शब्द आप लोगों ने तो सबने सुना ही होगा, लेकिन पर्यावरण वास्तव में होता क्या है इसको भी हम लोग जान लेते हैं। देखिए, किसी भी जीवित प्राणी के चारों ओर पाए जाने वाले लोग, स्थान, वस्तुएं एवं प्रकृति को क्या बोलते हैं? पर्यावरण बोलते हैं। यह प्राकृतिक एवं मानव निर्मित परिघटनाओं का मिश्रण होता है। देखिए, जो प्राकृतिक वातावरण होता है उसमें पाए जाने वाले जो दो परिस्थितियाँ होती हैं, जीवीय परिस्थिति होती है, एक अजीवी होता है। ठीक है, जबकि जो मानव निर्मित पर्यावरण होता है उसमें मानव की परस्पर क्रियाएं, उनकी गतिविधियां एवं उनके द्वारा जो बनाए जाने वाले रचनाएं सम्मिलित होती हैं। तो जैसा कि हम लोग इस पिक्चर में देख सकते हैं कि पर्यावरण के घटक को दिखाया गया है। देखिए, एक प्राकृतिक घटक दिखाया गया, एक मानव निर्मित। तो इस प्राकृतिक घटक में हम लोग देख सकते हैं स्थल मंडल है, वायुमंडल, जलमंडल और सजीव जो मंडल होता है उसको jaivmandal बोलते हैं। ठीक है, तो इसी की हम लोग बात कर रहे थे कि जो पर्यावरण के प्राकृतिक घटक होती है इन चारों का मिश्रण होता है। इसमें जो प्राकृतिक वातावरण भी होता है और सजीव jaivmandal भी होता है। प्राकृतिक में आपका, प्राकृतिक में चारों आते हैं, लेकिन स्थल, वायुमंडल, जलमंडल होता है, साथ में jaivmandal जो होता है, जीवों का जो मंडल होता है उसको jaivmandal कहते हैं। और जो मानव निर्मित होता है उसमें मानव ने जो बनाई हुई जो चीज़ें हैं वो सम्मिलित होती है। जैसे मानव ने इमारतें बनाई, पार्क बनाई, फूल है, सड़क है, स्मारक है, उद्योग है। तो ये सब चीज़ क्या होती है, मानव निर्मित पर्यावरण के घटक होते हैं। ठीक है, तो जो प्राकृतिक ये घटक होता है ये भी देखिए दो हिस्से में बटा हुआ होता है। उसको बोलते हैं एक जैविक घटक, एक अजैविक घटक। इसको जीवी भी बोलते हैं, अजीवी भी बोलते हैं। ठीक है, तो जीवी में क्या होता है कि सजीव प्राणियों का जो संसार होता है, जैसे पादप और जंतु, इसको हम लोग लिख लेते हैं तो आप लोगों को क्या है कि माइंड में हमेशा रहेगा। ठीक है, जो जीवी होता है या इसको जैविक भी बोलते हैं, उसमें देखिए सजीव प्राणियों का संसार, जो भी सजीव प्राणी आते हैं जैसे मानव है, जीव जंतु हैं, पेड़ पौधे हैं, तो ये सजीव में आते हैं। ठीक है, सजीव प्राणियों का संसार ये क्या आता है, जैविक में आ जाता है। ठीक है, और अजीवी जो होता है, जीव प्राणियों का संसार संसार जैसे जैसे sthalmandal, jalmandal, ठीक है, ये सब जो आते हैं। तो देखिए जैसे इस पिक्चर में सो के प्राकृतिक में देखिए दोनों आ जाते हैं, जैविक भी अजैविक भी। तो जो jaivmandal है तो इसको हम लोग बोलते हैं जीवी, और बाकी ये जो sthalmandal है, वायुमंडल है और जलमंडल है, ये ये अजीव होता है। तो जो प्रा-, प्राकृतिक जो घटक होता है वो जैविक और जैविक दोनों परिस्थितियों का मिश्रण होता है। ठीक है, तो ये बात भी आप लोगों को पता होनी चाहिए। ठीक है, तो आगे चलते हैं हम लोग। अब हम लोग बात कर लेते हैं एरियाज ऑफ Environment. तो एरियाज ऑफ Environment में सबसे पहले हम लोग sthalmandal की बात करेंगे। sthalmandal जैस-, जैसा कि हम लोग पिक्चर में देख सकते हैं, तो sthalmandal ये है आपका पूरा, ठीक है, जिसमें स्थल वाला एरिया पूरा कवर करता है तो उसको sthalmandal कहते हैं। तो पृथ्वी का जो ठोस ऊपरी परत जो हम लोग देख रहे हैं, जिस पे हम लोग चलते हैं, स्थल वाला एरिया, उसके ऊपरी परत को हम लोग क्या बोलते हैं, sthalmandal बोलते हैं। ठीक है, यह हमें वन, कृषि एवं मानव बस्तियों के लिए भूमि, पशुओं को चरने के लिए स्थल भूमि प्रदान करता है। ठीक है, तो मतलब क्या है, जिस, जिस पे जैसे जिस स्थल एरिया पे हम लोग रह रहे हैं, चल रहे हैं, और जिस पे पेड़ पौधे हैं, पशुओं के चरने के लिए स्थल मिल रहा है, भूमि मिल रहा है, जिसपे मानव बस्तियां बसी हुई हैं, इनको हम लोग sthalmandal बोलते हैं।
अब हम लोग बात कर लेते हैं जलमंडल की बात कर लेते हैं। तो जलमंडल में देखिए क्या होता है, जल के क्षेत्र को जलमंडल बोलते हैं, ठीक ठीक है। जैसा कि इस पिक्चर में अगर हम लोग बैक साइड में जाते हैं तो ये जो एरिया है ये पूरा जल है, जिसमें हमारे नाव चल रहे हैं, बत्तख वगैरह सब तैर रहे हैं। तो ये सब का पूरा एरिया जो है वो जलमंडल होता है। तो इसमें नदी, झील, समंदर, महासागर ये जो मिलकर जलमंडल का निर्माण करते हैं। पृथ्वी के चारों तरफ फैली हुई पतली परत को जलमंडल की बात होगी। अब हम लोग इसमें एरिया ऑफ Environment वायुमंडल की बात करेंगे। तो पृथ्वी के चारों ओर फैली हुई पतली परत, हवा की पतली परत को वायुमंडल बोलते हैं, ठीक है। पृथ्वी का जो गुरुत्वाकर्षण होता है बल अपने चारों तरफ के वायुमंडल को थामे रखता है। अगर ये गुरुत्वाकर्षण बल नहीं होता तो हमारा वायुमंडल जैसे में दिख रहा है थमा हुआ, वो ऐसा नहीं रहता। यह हमें सूर्य की जो झुलसने वाली गर्मी और हानिकारक किरणों से भी बचाव करती है। तो कौन बचाव करता है? वायुमंडल, ठीक है। तो इसमें गैस, धूलकण और जलवाष्प सभी पाए जाते हैं, ठीक है। ये जल, कण, जलवाष्प, ठीक है। अब हम लोग जैवमंडल की बात करते हैं। जैवमंडल क्या होता है? पादप और जीव जंतु मिलकर जैवमंडल का निर्माण करते हैं, जैसा कि हमने पीछे पिक्चर में देखा था, ठीक है। तो जो सजीव जीवों का जो संसार होता है उनको जैवमंडल बोलते हैं। जैसे पेड़ पौधे में जीव जंतु, जीव जंतु में ह्यूमन भी आता है और दूसरे जीव जंतु भी आते हैं, ठीक है। यह पृथ्वी का संकीर्ण छोटा एरिया है जहाँ पे स्थल, जल और वायु मिलकर जीवन को संभव करते हैं। जीवन संभव तभी है जब स्थल, जल और वायु मिला हुआ है साथ में, तभी ये है जो ह्यूमन सर्वाइवल है, जीव जंतु सर्वाइवल है, ये तभी पॉसिबल हो पाया है, ठीक है। अब हम लोग बात कर लेते हैं Ecosystem की। तो देखिए Ecosystem को हम लोग हिंदी में बोलते हैं पारितंत्र। तो पारितंत्र क्या होता है पहले इसको हम लोग जान लेते हैं। हम लोग, मैंने एक पिक्चर लिया हुआ है और इस पिक्चर में एक जलाशय है जिसमें दिख रहा है कि बत्तख हैं, कमल के फूल हैं, आसपास जो स्थल वाला एरिया है वहाँ पे हिरन, हिरन और गाय भैंस दिख रहे हैं, बर्ड और पेड़ पौधे भी दिख रहे हैं जो घासों को चर रहे हैं। तो एक जल वाला एरिया है, साथ में स्थल वाला भी एरिया है जो बाहर है, ठीक है। तो ये जल जलाशय भी अपने आप में एक Ecosystem होता है। कैसे Ecosystem होता है इसको भी हम लोग समझ लेते हैं। एक्चुअली क्या होता है कि जो जो जीवधारी होते हैं उनका आपसी आपस में और आसपास के जो पर्यावरण है, स्थल है, जल है, वायु है, उनके बीच का जो संबंध होता है उसको पारितंत्र बोला जाता है, ठीक है। तो जैसे जलाशय में क्या है, जल है, पेड़ ये सजीव भी हैं, मतलब छोटे छोटे कमल के फूल भी हैं, बहुत सारे सूक्ष्म जीव भी होंगे, और आसपास का जो पर्यावरण है, जलमंडल है, वायुमंडल, सब क्या होता है कि जीवधारियों का आपस में और आसपास का जो पर्यावरण, उनके बीच जो संबंध होता है उसको Ecosystem कहते हैं। जैसे अधिक वर्षा वाले जो वन होते हैं, जो वन फॉरेस्ट भी अपने आप में एक Ecosystem होता है, क्योंकि वहाँ पे जो जीवधारी रह रहे हैं और जो आसपास का पर्यावरण है उन सब में आपस में ये कोरिलेशन होता है, सब आपस में डिपेंडेंट होते हैं। ठीक है, जैसे घास स्थल है, रेगिस्तान है, पर्वत, झील, नदी, छोटा सा एक ताल, ताल का एग्जाम्पल जैसा मैंने इस पिक्चर में लिया हुआ है। ठीक है, तो ये अपने आप में सब Ecosystem है। जो Ecosystem का कॉन्सेप्ट किसने दिया था ये भी आप लोगों को जानना चाहिए, क्योंकि ये क्वेश्चंस में आते हैं। तो एजी टैंसले ने 1935 में Ecosystem का कॉन्सेप्ट दिया था और ये वर्ड इकोलॉजी, इकोलॉजी वर्ड से बना है और इकोलॉजी वर्ड जो होता है आ, वो अर्नेस्ट हैकल ने दिया था। ठीक है, तो ये पता रहना चाहिए कि इको जो concept of ecosystem AG Tansley ने दिया था और कब दिया था, 1935 में। और इकोलॉजी क्या होता है, इकोलॉजी क्या मतलब जो Ecosystem पे जो रिसर्च होती हैं उसको इकोलॉजी, इसमें अध्ययन किया जाता है इकोलॉ Ecosystem पे, उसको अर्नेस्ट हैकल ने इसको दिया था। ठीक है, अब हम लोग टाइप्स ऑफ Ecosystem की बात कर लेते हैं। इसमें एक चार्ट दिया हुआ है और इसमें देखिए नेचुरल जो Ecosystem होते हैं वो टू टाइप्स के होते हैं। एक तो इक्वेटिक होता है, एक टेरेस्ट्रियल होता है। इक्वेटिक मतलब जो पानी से रिलेटेड Ecosystem होता है उसको इक्वेटिक, और टेरेस्ट्रियल मतलब जो घास से रिलेटेड होता है वो, जैसे फॉरेस्ट आ गया, डेजर्ट आ गया, ग्रास लैंड आ गया, माउंटेन। फॉरेस्ट का जंगल है, डेजर्ट मतलब रेगिस्तानी है, ग्रास लैंड घासों का जो मैदान होता है वो भी घास के टेरेस्ट्रियल में ही आता है, और माउंटेन पर्वत का, पर्वतीय जो एरिया होता है पर्वत, वो भी पर्वत का भी अपना एक Ecosystem होता है। एक्वेटिक की बात कर लेते हैं हम लोग, तो एक्वेटिक में देखिए टू टाइप्स का होता है। एक मरीन होता है जो महासागरों का जो अपना Ecosystem होता है मरीन, और जो फ्रेश वाटर होता है उनका अपना अलग Ecosystem होता है। ठीक है, तो महासागर का Ecosystem मरीन में आ जाता है और जो फ्रेश वाटर होता है उसके अंदर रिवर आती हैं, लेक आते हैं, वेटलैंड। ठीक है, तो ये सारे जो चीज़ें हैं ये ये टाइप्स ऑफ Ecosystem में आता है, इसको आप लोग एक बार अच्छे से देख लीजिएगा। अब हम लोग बात करते हैं Components of Ecosystem. तो Components of Ecosystem में देखिए जो Ecosystem होता है वो टू टाइप्स का होता है। एक Biotic, Biotic को ही जीवी बोलते हैं या जैविक बोलते हैं, और Abiotic को अजीवी या अजैविक बोलते हैं। ठीक है, तो Biotic थ्री टाइप्स का होता है, जिसमें प्रोड्यूसर, कंज्यूमर और Decomposers होते हैं। तो Producers वो होते हैं जो अपना खाना खुद बनाते हैं, जैसे पेड़ पौधा होते हैं, सूर्य की रोशनी में अपना खाना खुद बनाते हैं प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया के माध्यम से। तो इस संसार में जो ये, ये स्थल मंडल है उसमें खाना बनाने वाले प्रोड्यूसर क्यों सिर्फ पौधे ही होते हैं, क्योंकि वो अपना खाना इंडिपेंडेंट खुद बनाते हैं। बाकी हम ह्यूमन हैं, जीव जंतु हो, कहीं ना कहीं डायरेक्टली चाहे इनडायरेक्टली Producers पे ही हम लोग डिपेंडेंट हैं, क्योंकि जैसे हमें अनाज मिलता है और फल फूल मिलते हैं, नट्स मिलते हैं, जो भी चीज़ें मिलते हैं क्या प्रोड्यूसर पौधों से तो ही मिलते हैं, डायरेक्टली चाहे इनडायरेक्टली। तो हम लोग Consumers में आ जाते हैं, ठीक है। तो जो कंज्यूम करते हैं Producers को उनको Consumers बोल जाते हैं। तो ह्यूमन, जीव जंतु, ये सब Consumers में आ जाते हैं। और Decomposers वो होते हैं जो सूक्ष्म जीवाणु होते हैं जो मरे हुए जीवों को खाते हैं और इस वातावरण को क्लीन करते हैं, उनको Decomposers बोलते हैं, ठीक है। अब Abiotic में जो कंपोनेंट्स हैं वो आता है light, water, soil which is necessary for producers and consumer. देखिए अगर प्रकाश, पानी और मिट्टी, स्थल, जल और वायु न रहे तो ह्यूमन लाइफ या जो लाइफ है वो सर्वाइवल पॉसिबल नहीं है। और वो सारे जो कंपोनेंट्स आते हैं वो Abiotic में आते हैं। तो इसीलिए Biotic का और Abiotic का आपस में जो कोरिलेशन होता है उसी को हम लोग Ecosystem बोलते हैं। और दोनों एक दूसरे पे डिपेंडेंट होता है। कहीं भी कोई भी मतलब Biotic कंपोनेंट अगर सर्वाइवल है तो Abiotic की ही वजह से है। तो ये चीज़ आपस में जो कोरिलेशन इसी, इसी को हम लोग Ecosystem बोलते हैं या पारितंत्र बोलते हैं। अब हम लोग बात कर लेते हैं टाइप्स ऑफ Consumers. तो Consumers में ह्यूमन आ गया, जंतु आ गए, ठीक है। तो लेकिन इनमें भी कई सारा आपस में आ, सीरीज होता है कि कौन किसको खाता है, उसी हिसाब से उसको हम आ, उसको कई अलग अलग लेवल्स में रखते हैं। तो कंज्यूमर में हम लोग पहले बात करेंगे प्राइमरी कंज्यूमर की।
ठीक है, तो आ, आप देखिए
तो देखिए Primary Consumers वो होते हैं जो डायरेक्टली पेड़, घासों, घे, पेड़ पौधों पे डिपेंडेंट होते हैं, जैसे घास खाएंगे या पत्ते खाएंगे, जैसे काऊ, डियर, गोट होते हैं ग्रास ऊपर। Secondary Consumers वो होते हैं जो कि Primary Consumers को खाते हैं, जैसे फ्रॉग हो गया, फॉक्स हो गया। Tertiary Consumers वो होते हैं जो प्राइमरी को भी खा सकते हैं और सेकेंडरी को भी खा सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल जैसे लॉयन है तो वो डियर को भी खाता है और फॉक्स को भी खाता है, ठीक है। तो ये हो गए Tertiary Consumers. और ऑमनीवोर्स वो होते हैं जो वेजिटेरियन भी होते हैं और नॉन वेजिटेरियन भी होते हैं। जैसे मैन है वो अनाज भी खाता है और मांस भी खाता है। कैट का भी सेम वही सिचुएशन है, क्रो का भी वही है, ठीक है।
अब हम लोग खाद्य श्रृंखला की बात कर रहे हैं, तो खाद्य श्रृंखला को इंग्लिश में हम लोग फूड चेन कहते हैं। हमने एक पिक्चर लिया हुआ है जिसमें सीरीज वाइज दिया गया है। देखिए यहाँ पे पेड़ पौधे हैं, इनको डियर खाया, फिर डियर को खाया लायन ने। फिर ऐसे ही हमने ये नॉर्मल दिया गया है, ये फॉरेस्ट का मतलब फूड चेन दिया गया। फिर एक नॉर्मल डे टू ये नॉर्मल है, उसमें उसमें दिया गया है कि इसे पेड़ झाड़ियाँ हैं वह और थोड़ा बहुत घास वगैरह हैं, उनको ग्रास हॉपर ने खाया, ग्रास हॉपर को फ्रॉग ने खाया, फिर फ्रॉग को स्नेक ने खाया, फिर स्नेक को ईगल ने खाया। और मरीन मरीन का फूड, मरीन सिस्टम है उसका फूड चेन दिखाया गया है। उसमें जो शैवाल वगैरह होते हैं इनको इंसेक्ट ने लिया हुआ है जो मरीन से Ecosystem में पाया जाता है। फिर उसको मछली ने खाया, फिर मछली को बत्तख ने खाया। ठीक है, तो ये सिस्टम दिया गया। फूड चेन में क्या होता है, ये जो चेन होता है वो एक निश्चित खाद्य का एक निश्चित क्रम में आगे बढ़ने की जो श्रृंखला होती है इसको खाद्य श्रृंखला बोलते हैं। जैसे एक फॉरेस्ट Ecosystem में आप जाते हैं तो घास को जैसे पशु ने खाया, फिर मनुष्य ने खाया। जैसे यहाँ पे जंगल था, पेड़ पौधे पत्तियों को खाया डियर ने, फिर डियर को खाया लायन ने। तो ये सारे अलग अलग Ecosystem है। ये एक फॉरेस्ट Ecosystem है, मरीन Ecosystem में कैसे खाद्य श्रृंखला चलती है, और एक नॉर्मल जो ह्यूमन का जो जैविक जो सिस्टम है उसमें कैसे चल रहा है इसको दिखाया गया है। ठीक है, तो I hope आप लोगों को फूड चेन अच्छे से समझ आ गया होगा। अब ऊर्जा ऊर्जा का पिरामिड है, उसको Energy Pyramid बोलते हैं। देखिए Energy Pyramid में हम लोग समझ सकते हैं, जैसे मैंने इसको ट्रायंगल फॉर्म में दिखाया हुआ है, तो इसी फूड चेन को ट्रायंगल इसलिए बनता है कि जैसे जैसे ये फूड चेन ऊपर की तरफ बढ़ते जाता है, मतलब प्राइमरी से प्राइमरी, टर्सरी, सेकेंडरी, टर्सरी, जैसे हम लोग आगे बढ़ते जाते हैं वैसे वैसे एनर्जी लेवल जो होता है वो घटता जाता है। इसीलिए लास्ट में जो ऊपर का सबसे टॉप लेवल का जो जो उपभोक्ता होता है उसका एनर्जी लेवल जो कंज्यूम करने का होता है वो सबसे मिनिमम हो जाता है, क्योंकि जो प्रोड्यूसर होता है उसके पास सबसे ज़्यादा एनर्जी होती है। मान लीजिए उसके पास थाउजेंड है, ठीक है, तो हर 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 लेवल पे टेन परसेंट जो एनर्जी होती है वो कम होती जाती है। यहाँ पे मान लीजिए अगर थाउजेंड है तो यहाँ पे टेन परसेंट और कम, यहाँ पे कम हो जाएगी, फिर यहाँ पे और कम हो जाएगी, फिर यहाँ पे और कम होते होते लास्ट में जो एनर्जी लेवल होती है पॉइंट वन परसेंट हो जाएगी। तो इसीलिए टॉप लेवल पे जो भी उपभोक्ता है वो जो एनर्जी कंज्यूम करेगा उसका सबसे मिनिमम एनर्जी लेवल होता है कंज्यूम करने का। ठीक है, और सबसे जो नीचे होता है उसका एनर्जी लेवल सबसे ज़्यादा, मतलब वो जो कंज्यूम कर रहा है उसका एनर्जी कंज्यूम जो कंजप्शन है वो सबसे मैक्सिमम होता है। तो इसे इसीलिए इसको ट्रायंगल फॉर्म में दिखाया जाता है।
जैसे मान लीजिए यहाँ पर थाउजेंड है तो यहाँ पे हंड्रेड या थाउजेंड अगर एनर्जी लेवल है तो यहाँ पे हंड्रेड हो जाएगा, फिर यहाँ पे टेन हो जाएगा, फिर यहाँ पे लास्ट में पॉइंट पॉइंट वन परसेंट हो जाएगा। ठीक है, तो ये बात आप लोगों को आ, समझनी है, मतलब समझना चाहिए, अंडरस्टैंडिंग की चीज़ें होती हैं। अब बात हम लोग करते हैं कि पर्यावरण संरक्षण के बारे में। तो पर्यावरण संरक्षण क्यों ज़रूरी है? तो देखिए, हाँ, जैसे जैसे डेवलपमेंट बढ़ रहा है वैसे वैसे जो जीव हैं, आ, जो पेड़ पौधे हैं, हमारा आसपास का जो Environment है, हम लोग चैप्टर Environment को कवर करते, Environment खतरे में है। और हम लोग सब जानते हैं कि कहीं पे वो, एयर पोल्यूशन बहुत ज़्यादा है, कहीं जल प्रदूषण बहुत ज़्यादा है, कहीं जीवों को मारा जा रहा है। तो ये सब चीज़ इसलिए पर्यावरण को संरक्षण प्रदान करने के लिए ये जो कंजर्वेशन ऑफ Environment के बारे में ये हम लोग पढ़ेंगे कि क्या-क्या चीज़ें हुई, जो एक्ट क्या बना जिसके तहत जो पर्यावरण को संरक्षित करने का प्रावधान लाया गया। ठीक है, और पर्यावरण की संरक्षण करना हर नागरिक का मतलब परम कर्तव्य है, क्योंकि इस पर्यावरण के ही वजह से हम, हम हमारा जो सर्वाइवल है, इसलिए हर व्यक्ति को, हर बच्चे को अपने पर्यावरण से प्रेम करना चाहिए, उसका रिस्पेक्ट करना चाहिए, उसके, उसको बचाने के लिए हर संभव प्रयास भी करना चाहिए। ठीक है, तो आइए हम लोग बात करते हैं पर्यावरण संरक्षण के बारे में। ठीक है, तो पाँच जून is celebrated as world environment day. तो वर्ल्ड Environment डे फाइव जून को सेलिब्रेट होता है, ये पूछा जाता है, तो आप लोग उसको याद रखिएगा। Environment प्रोटेक्शन एक्ट एक्ट क्या है, ठीक है, उसके बारे में जान लेते हैं। यह 1986 में आया था environment protection act. This act was implemented on 19 November 1986। यह जो एक्ट है वह 1986 में 19 नवंबर को इम्प्लीमेंट किया गया। और aim of this act was prepare a plan, एक प्लान को प्रिपेयर करना, बनाना था। इस जो इन प्रोटेक्शन एक्ट का जो मोटिव था, एक प्लान को बनाना जिसमें Environment को हम लोग कंजर्व कर सकें और उसकी रक्षा कर सकें। तो Environment प्रोटेक्शन एक्ट 1986 का जो एम था कि एक एक्ट लाना जिसके तहत Environment को हम लोग प्रोटेक्ट कर सकें और उसको अच्छे से अच्छा बनाए रख सकें। ठीक है, तो इसका यही उद्देश्य था। अब हम लोग बात कर लेते हैं फूड। ये नेक्स्ट चैप्टर है जिसमें हम लोग फूड पे कवर करेंगे। तो what is food, भोजन क्या है इसके बारे में हम लोग जानेंगे। तो देखिए, तो food is main source of energy for all living entities organisms. तो जो सारे जो जीव हैं, चाहे ह्यूमन हैं चाहे पेड़ पौधे हैं, चाहे जीव हैं, उनके सारे लिविंग सजीव जो प्राणी हैं उनके लिए फूड जो है, खाना जो है, भोजन है, वो एनर्जी का सोर्स होता है। और यह food food is produced by plants only. हम जैसा कि मैं पिछले भी मैंने चैप्टर्स में बताया कि जो पेड़ पौधे ही ऐसे होते हैं जो अपना खाना खुद स्वयं बनाते हैं। बाकी हम जीव जंतु और ह्यूमन वो प्लांट्स पे डायरेक्टली चाहे इनडायरेक्टली डिपेंडेंट होते हैं। तो living entities consume food produced by plants. हम जो जो भी सजीव जीव है वो खाने को कंज्यूम करता है पौधों से पौधों से हम खा अनाज पाते हैं और अनाज को फिर हम लोग पकाते हैं और इस तरह हमारा फूड रेडी होता है। अब हम लोग बात करेंगे टाइप्स ऑफ ऑर्गेनिजम्स, जीवों के प्रकार। तो जीवों के जो प्रकार हैं वो थ्री टाइप्स के हैं, हार्बिवोरस, कार्निवोरस, ओमनीवोरस, जैसा कि पीछे हम लोगों ने अभी डिस्कस किया था, ठीक है। Producers और Consumers के बारे में जैसे हमने देखा था। तो हार्बीवोरस वो होते हैं जो कि केवल प्लांट्स खाते हैं, ठीक है, जैसे काऊ, सीप, गोट, हॉर्स, ठीक है। कार्निवोरस वो होते हैं जो कि केवल मांस खाते हैं, only eating flesh of animals, तो उसको एनी हाँ कार्निवोरस बोलते हैं बोलते हैं। जैसे लॉयन हुआ, टाइगर हुआ, फॉक्स हुआ, लेपर्ड हुआ, ठीक है। और ओमनीवोरस वो होते हैं जो ही फ्लैश और प्लांट दोनों को कंज्यूम करते हैं, उनको हम लोग ओमनीवोरस बोलते हैं। जैसे क्रो है हुआ, डॉग हुआ, कैट हुआ, रैट हुआ, ये सारे ओमनी ओमनीवोरस होते हैं। अब हम लोग बात कर लेते हैं कंपोनेंट्स ऑफ न्यूट्रिएंट्स, जो पोषक तत्व हैं उनके जो घटक हैं, पोषक तत्वों के घटक कहलाते हैं कंपोनेंट्स ऑफ न्यूट्रिएंट्स। तो उसके बारे में हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। तो देखिए चार तरह के जो मेन मेन कंपोनेंट्स हैं वो हैं carbohydrates, fat, protein and vitamins and minerals. तो देखिए कार्बोहाइड्रेट की पहले बात करते हैं। तो कार्बोहाइड्रेट को एनर्जी गिविंग फूड बोलते हैं। जिनको खा कार्बोहाइड्रेट वो होते हैं जिनको खाने से हमें तुरंत इंस्टेंट एनर्जी मिलती है। फॉर एग्जांपल वीट, जो गेहूं, चावल, आलू, बाजरा, ये सब होते हैं कार्बोहाइड्रेट्स। फैट की बात करते हैं तो फैट मतलब वसा होता है, जैसे एन, ये भी एनर्जी देते हैं, ये कार्बोहाइड्रेट से ज़्यादा है। देखिए energy more than carbohydrates, carbohydrates भी जो ज़्यादा एनर्जी हमें देते हैं उनको फैट बोलते हैं। और ये दो टाइप के होते हैं, एक प्लांट बेस्ड भी होते हैं और एक एनिमल बेस्ड भी होते हैं, ठीक है। तो प्लांट बेस्ड में कोकोनट ऑयल हो गया, ग्राउंड नट ऑयल हो गया, मस्टर्ड ऑयल हुआ जो कि हम लोग सब्जियों बनाने में यूज करते हैं, तो प्लांट बेस्ड फैट आ जाते हैं। एनिमल बेस्ड फैट की बात करें तो जैसे बटर हुआ, मिल्क हुआ, क्रीम, घी, ई टी सी एटसेट्रा, ये जो होते हैं ये एनिमल बेस्ड फैट के एग्जाम्पल्स हैं, ठीक है। अब हम लोग बात करेंगे प्रोटीन की। तो प्रोटीन में देखिए, प्रोटीन को हम लोग body building and repairing food, जो मसल्स को बिल्ड करते हैं, उसको रिपेयर, अगर कहीं कुछ दिक्कत है, टूटा फूटा मसल है तो उसको रिपेयर करता है, वो है प्रोटीन। इसीलिए इसको बॉडी बिल्डिंग मतलब शरीर बनाने वाले और उसको रिपेयर करने वाले, उसको उसकी मरम्मत करने वाले जो फूड होते हैं उनको प्रोटीन बोलते हैं, ठीक है। जैसे ग्राम चना, मूंग हुआ, फिश हुआ, मछली हुआ, मांस हुआ, मीट, ये सब जो होते हैं ये प्रोटीन के सोर्सेज हैं। अब हम लोग बात करते हैं विटामिन्स एंड मिनरल्स की। तो विटामिन्स एंड मिनरल्स को हम लोग प्रोटेक्टिव फूड्स बोलते हैं। प्रोटेक्टिव मतलब जो रक्षक होते हैं, रक्षा करने वाले फूड होते हैं, उनको प्रोटेक्टिव फूड बोलते हैं। और जो प्रोटेक्टिव फूड होते हैं, विटामिन्स एंड मिनरल्स होते हैं, ये हमारे इम्यूनिटी को बहुत अच्छा बनाते हैं। इसीलिए जब भी जब हम बा, बा, कोई भी डॉक्टर के पास अब जाइए तो बोलते हैं कि आप विटामिन सी लीजिए, जिससे क्या होता है कि इम्यूनिटी आपकी अच्छी हो, और क्योंकि कोई भी वायरस आता है तो वो फिर उस पर इम्यूनिटी आपकी उससे लड़ पाती है और, और, और हम हमारी बॉडी को हेल्दी बनाए रखने में हेल्प करती है, ठीक है। जैसे कैरेट्स हैं, ऑरेंजेज हैं, टोमेटो हैं, गुआवा, पपाया, बनाना, ये नट्स जो होते हैं इनको प्रोटेक्टिव फूड बोलते हैं और ये विटामिन्स और मिनरल्स के बहुत अच्छे सोर्सेज होते हैं। अब हम लोग बात करेंगे न्यूट्रिएंट्स, कार्बोहाइड्रेट्स एंड फैट्स। तो कार्बोहाइड्रेट्स एंड फैट की हम लोग बात कर रहे हैं तो उनकी हम लोग सोर्सेज देखेंगे। जैसे मैंने पिक्चर में से दिखाया गया है कि सोर्सेज ऑफ कार्बोहाइड्रेट्स का दिखाया गया गया आप लोग अच्छे से देख सकते हैं, potato, sugar cane, papaya, melon, rice, wheat, ये क्या है, कार्बोहाइड्रेट्स एंड ये कार्बोहाइड्रेट का सोर्स है, ठीक है। फैट का सोर्स देखिए टू टाइप्स का होता है, प्लांट बेस्ड और एनिमल बेस्ड। तो जिसका मैंने बताया था सारे जो ऑयल हैं ये प्लांट बेस्ड हैं, और ये जो मांस हैं, एग है, अंडा है, बटर है, चीज़ है, ये एनिमल बेस्ड होते हैं, ठीक है। इनको आप लोग अच्छे से ध्यान से देखते चलिएगा। अब हम लोग बात कर लेते हैं न्यूट्रिएंट्स की। तो न्यूट्रिएंट्स में प्रोटीन की बात कर लेते हैं। प्रोटीन भी प्लांट बेस्ड होता है, एनिमल बेस्ड होता है। तो प्लांट बेस्ड प्रोटीन के जो सोर्स हैं, सोयाबीन, बीन्स, तुअर दाल, मूंग, चना, पीज, पीज में जो हरा मटर ठंड में आता है, इसको भी हम लोग, ये भी प्लांट बेस्ड प्रोटीन का सोर्सेज है। और अब हम लोग एनिमल और एनिमल बेस्ड प्रोटीन का जो सोर्स है वो एग है, मिल्क है, मीट है, फिश है, पनीर है। तो ये सोर्सेज ऑफ प्रोटीन है और एनिमल बेस्ड है। अब विटामिन और मिनरल के सोर्सेज को देख लेते हैं। तो विटामिन ए का सोर्स सबसे अच्छा papaya, carrot, mango. Vitamin B का सोर्स वीट, गेहूँ, चावल और लीवर, जो मांस हम खाते हैं उसमें जानवरों को जो लीवर्स होते हैं वो अच्छा विटामिन बी का सोर्स होता है। Vitamin C is very important for immunity booster. तो उसके लिए जो भी खट्टे फल होते हैं बहुत अच्छे होते हैं, जैसे नींबू हुआ, ऑरेंज हुआ, टोमेटो हुआ, गुआवा, ग्रीन चिली, हरी मिर्चा, लेमन, नींबू जैसे बताया, आंवला, ये आंवला का विटामिन सी का सबसे बेस्ट सोर्स माना जाता है, ठीक है। और हम लोग अब बात कर लेते हैं विटामिन डी का। तो विटामिन डी सब का सबसे अच्छा सोर्स होता है सनलाइट। डेली हमें आधे घंटे सनलाइट में बैठना चाहिए, स्पेशली ठंड के सीजन में it is very necessary to take sunlight, ठीक है। तो इसमें हम लोग देखेंगे जो लीवर होते, मांस जो जीवों के लीवर होते, एग्स हो गया, फिश हो गया, बटर मिल्क, चीज़, ये सब चीज़ें होती हैं विटामिन डी के सोर्सेज होते हैं। मिन सोर्सेज ऑफ मिनरल्स, अगर आयरन की बात की जाए तो पालक हुआ, एप्पल हुआ, ये जो लीवर हैं ये सोर्सेज ऑफ आयरन है, ठीक है। कैल्शियम की बात की जाए तो अंडे और दूध कैल्शियम के अच्छे सोर्स माने जाते हैं और ये मिनरल्स में आते हैं। अब हम लोग बात करेंगे डेफिशिएंसी डिजीज। तो सबसे पहले देख लेते हैं डेफिशिएंसी डिजीज होते क्या हैं। वो डिजीज, वो बीमारियां जो कि किसी विटामिन्स या मिनरल्स की आ, की कमी से होते हैं उनको डेफिशिएंसी डिजीज बोलते हैं। तो सबसे पहले विटामिन ए की जो कमी से बीमारी होती है उसको बोलते हैं लॉस ऑफ विजन, जिसमें विजन आपका टोटली चला जाता है या जो व्यक्ति है उसको विजन मतलब उतना क्लियर नहीं दिखता है। उसके सिम्टम्स होते हैं पुअर विजन, बहुत हल्का दिखेगा, लॉस ऑफ टोटली विजन चला जाता है, sometimes complete loss of vision, ठीक है। विटामिन बी वन की वजह से बेरी बेरी होता है। इसमें क्या होता है, weak muscle and weak very little energy to work. इसमें क्या जो मसल्स होता है बेरी बेरी में बहुत कमज़ोर हो जाते हैं और फिर बहुत फटीग फील होता है और एनर्जी लेवल बहुत डाउन रहता है। स्कवेर स्कवरी स्कवरी विटामिन सी की कमी से होता है। इसमें अब क्या होता है कि जो गम्स होते हैं, मसूड़े होते हैं, उसमें से हमेशा ब्लीडिंग होती रहती है। Wounds take take longer time to heal. और जो होता है कि अगर कहीं आपको चोट लग जाती है तो उसको हील होने में भी ज़्यादा समय लग जाता है। स्कर्वी के ये सिम्टम्स हैं।
विटामिन डी की वजह से जो बीमारी होती है कमी से, वो रिकेट्स होती है। उसको बोन जो होते हैं सॉफ्ट हो जाते हैं और कम कहीं से भी मुड़ जाते हैं, तो ये रिकेट्स का सिम्टम्स है। इस कैल्शियम की वजह से क्या होता है कि बोन और जो दांतें होती हैं वो कमज़ोर हो जाते हैं। और आयोडीन की वजह से ग्वाइटर, ग्वाइटर जो होता है जिसको हम लोग पहले घेघा भी बोलते थे गांव, उसको हिंदी में बोला जाता है। इसमें क्या होता है, glands in the neck appear swollen, जो नीचे जो नेक का जो ग्लैंड है ये, ये फूल जाता है, इसमें स्वेलिंग आती है। और मेंटल डिसेबिलिटी इन चिल्ड्रन, बच्चों में मेंटल डिसेबिलिटी भी दिखने लगती है। और आयरन की कमी से जो बीमारी होती है जिसका नाम हम सब लोगों ने आसपास सुना ही होगा, एनीमिया, जिसमें खून की कमी हो जाती है और जो, जो पेशेंट होता है उसको बहुत लो ऑफ लो एनर्जी रहती है, वो उसको कुछ काम कर नहीं कर पाता है। तो ये सारी बीमारियाँ जो होती हैं डेफिशिएंसी डिजीज में आती हैं। अब हम लोग बात कर लेते हैं डिजीजेज की। तो डिजीजेज टू टाइप्स की होती है, एक एक्वायर्ड होती है, एक कंजेनिटल होती है। देखो एक्वायर्ड में क्या होता है कि ये जन्म से बीमारी नहीं होती है, बाद में होती है, मतलब बड़े होने पे, जैसे बच्चा इस दुनिया में आया फिर धीरे धीरे जैसे जैसे बड़ा होना है तो वो उसमें एक्वायर करता है उसको, मतलब यहाँ पैदा होने के बाद ये बीमारी होती है। और कंजेनिटल बीमारी में क्या होता है, उसको जन्म से ही जब पैदा हो तभी उसको कोई बीमारी है तो उसको कंजेनिटल बीमारी इसको रोग बोलते हैं। जैसे हीमोफीलिया है, कलर ब्लाइंडनेस है। कलर ब्लाइंडनेस में क्या होता है कि लोग बहुत सारे जो कई सारे जो कलर्स होते हैं ना उनमें डिफरेंस नहीं कर पाते हैं, तो ये क्या है कंजेनिटल डिजीज होता है। और ये जन्म से जब बच्चा पैदा हुआ तो ये बीमारी लेके वो पैदा हुआ था। और एक्वायर्ड क्या है, तो मतलब जब वो इस दुनिया में आया उसके बाद उसने एक्वायर किया तो उसको एक्वायर्ड बोलते हैं। इसमें इन्फेक्शियस दो टाइप के होता है, इन्फेक्शियस होता है, एक नॉन इन्फेक्शियस होता है, जिसमें अगर टीबी, पोलियो, मलेरिया, ये रिंग वॉर्म, ये सारी बीमारी इन्फेक्शियस में आ जाते हैं। और नॉन इन्फेक्शियस में अगर किसी को हार्ट अटैक हो, हो जा रहा है या कैंसर हो जा रहा है तो ये नॉन इन्फेक्शियस है, इन्फेक्शियस है क्योंकि इसमें इन्फेक्शन से नहीं होता है, इसके दूसरे कॉजेज होते हैं, ठीक है। अब हम लोग टाइप्स ऑफ प्लांट के बारे में पढ़ेंगे कि टाइप्स ऑफ प्लांट देखिए फाइव टाइप्स के मेनली होते हैं, जिसमें पहला है herbs, shrubs, tree, creeper, climber. तो हर्ब्स की अगर बात की जाए तो जो हर्ब्स होते हैं उस plant, small plants with a non woody stem, छोटे पौधे होते हैं और जो उनकी स्टेम होती है वो बहुत मतलब बिना नॉन वुडी, उसमें लकड़ियाँ नहीं होती हैं। जैसे हम लोग तुलसी का पेड़ जो होता है हर्ब्स होते हैं, वो क्या है, इसका एग्जाम्पल हर्ब्स का, ठीक है। श्रब की बात कर ले जाए तो medium bushy plants with multiple woody stems, इसमें मल्टीपल लकड़ियों की जो टहनियाँ होती हैं और ये मीडियम साइज का होता है तो इसको श्रब बोलते हैं। जैसे गुलाब का जो फूल इसमें दिखाया गया है वो श्रब का एग्जाम्पल है। ट्री की बात की जाए तो ट्री बड़े होते हैं इसमें, और क्या होता है कि इसमें ट्रंक होती हैं, बड़ी बड़ी ट्रंक होती हैं, तनाएँ होती हैं और ये मजबूत पौधा होता है, बड़ा पौधा होता है, इसको हम ट्री बोलते हैं। जैसे आम का पौधा, नीम का पेड़, आ, ये सारे जो बनियान ट्री, पीपल ट्री, सब क्या है एग्जाम्पल्स ऑफ ये ट्रीज हैं। अब हम लोग क्रीपर की बात करें तो क्रीपर क्या होता है, थिन पतला होता है, वीक स्टेम, इसके जो स्टेम होती हैं ये बहुत वीक होती हैं और ये ग्राउंड के सहारे धीरे धीरे आगे बढ़ता है। ग्राउंड मतलब मतलब नीचे ही नीचे फैलता जाता है तो उसको क्रीपर बोलते हैं। और क्लाइंबर वो होते हैं, देखिए इसका नाम से ही तो आपको डिफरेंस पता चलना चाहिए, ये जो क्लाइंबर मतलब चढ़ने वाला, तो जिसमें अगर किसी लकड़ी का सहारा दे दी जाए तो वो उस लकड़ी के सहारे ऊपर क्लाइंब चढ़ने लगता है, उसको क्लाइंबर बोलते हैं। और क्रीपर जो होता है वो मिट्टी पे, धरती पे ही धीरे धीरे सहारे धरती पे ही आगे बढ़ता रहता है। ऐसे क्रीपर के एग्जाम्पल हम लोग बॉटल गॉर्ड का जो सब्जी होती है लौकी, वो, वो क्रीपर का एग्जाम्पल है। और मनी प्लांट अगर हम एग्जाम्पल लें तो क्लाइंबर का एग्जाम्पल हुआ, ठीक है। तो I hope आप लोग क्रीपर क्लाइंबर में अंतर पता चल गया होगा, ठीक है। क्लाइंबर वो होते हैं जो किसी भी सहारे से ऊपर चढ़ जाते हैं, दीवार पे चढ़ जाएंगे या किसी लकड़ी के सहारा देंगे तो लकड़ी पे चढ़ते चढ़ते बढ़ जाते हैं। क्रीपर जो धरती पे धीरे धीरे धरती के सहारे सपोर्ट से आगे बढ़ता है, धरती पे ही फैलता रहता है, तो उसको क्रीपर बोलते हैं। अब हम लोग बात करेंगे एनिमल्स और रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स की। तो एनिमल्स में हम लोग अगर बात करें तो man, lion, cow, snake, lizard, birds, इन सब का जो रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स है, रेस्पिरेटरी मतलब श्वसन जो ऑर्गन है, जैसे हम लंग्स, हमारा क्या है, लंग्स जो है वो रेस्पिरेटरी ऑर्गन जिससे हम सांस लेते हैं। तो जितना ये man, lion, cow, snake, lizard, birds, इनका रेस्पिरेटरी ऑर्गन लंग्स है, ठीक है। अर्थवॉर्म वो स्किन से सांसें लेता है, फ्रॉग लंग्स और स्किन दोनों से लेता है, फ्रॉग याद रखिएगा आप लोग, ठीक है। ऑक्टोपस फिश जो है वो गिल्स से लेता है, ठीक है। और वेल और डॉल्फिन उसको ये लेता है, ये भी लंग्स से ही सांसें लेता है। गिल्स का मतलब आए, आप लोगों को समझ आया होगा। गिल्स को हिंदी में क्या बोलते हैं?
According to Quora, Angrezi
Gills, G I double L S, Hindi. Gills meaning Hindi.
In Hindi, that.
Gulfara.
जो ऑक्टोपस और फिश होती है वो गिल से उसका रेस्पिरेटरी ऑर्गन है और उसको हिंदी में गलफड़ा बोलते हैं, ठीक है। ये सारी चीज़ें आप लोग याद कर, कर लीजिएगा क्योंकि ये क्वेश्चंस में पूछे जाते हैं। अब बात हम लोग कर, करते हैं कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ लिविंग बीइंग्स। जो सजीव जीव हैं उनके कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होते हैं, कौन से ऐसे लक्षण होते हैं जिससे हम डिसाइड करते हैं कि ये सजीव जीव है, ठीक है। तो इसके देखिए क्या होता है, इसको मैंने हिंदी और इंग्लिश में दोनों में प्रिपेयर किया हुआ है, ठीक है। तो सारे सजीव प्राणियों को एनर्जी भोजन से मिलती है। पौधे अपना भोजन प्रकाश संश्लेषण के माध्यम से बनाते हैं, लेकिन जीव जंतु पौधों पर आश्रित होते हैं क्योंकि खा भोजन जो होता है सिर्फ पौधे ही बनाते हैं और बाकी जीव जंतु हैं पेड़ वो जैसे हम ह्यूमन हैं, बाकी जीव जंतु हैं वो पौधों पे डिपेंडेंट होते हैं। तो ये क्या है कि लिविंग बीइंग्स का जो कैरेक्टरिस्टिक्स है उसके बारे में हम डिस्कस कर रहे हैं। सारे जो जीवित जीव हैं सबसे पहले तो साँसें लेते हैं, उनका रेस्पिरे और ब्रीदिंग उनका रेस्पिरेशन का हिस्सा है, मतलब जी सांस लेते हैं इसी से पता चलता है कि वो जीवित हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं कि वो सांस लेते हैं, ब्रीदिंग उनका रेस्पिरेशन का हिस्सा है, वो भोजन कंज्यूम करते हैं एनर्जी के लिए, और जो पौधे ही ऐसे होते हैं जो अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। अब हम लोग एक्सक्रिएशन की बात कर लेते हैं। तो एक्सक्रिएशन क्या होता है कि अपशिष्ट पदार्थ, जैसे हमने खाना खाया आ, तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो बॉडी में जो मिनरल्स हैं, विटामिन हैं, वो वो तो कंज्यूम हो गई, बॉडी ने एब्जॉर्ब कर लिया। बहुत सारी चीज़ें ऐसी भी होती हैं जो काम की चीज़ें नहीं, तो बॉडी उसको यूरिन के रास्ते से और बाकी आपके मल के रास्ते से बॉडी से बाहर निकाल देती है। तो ये जो प्रोसेस होता है इसको एक्सक्रिएशन बोलते हैं। तो अपशिष्ट पदार्थों का शरीर से बाहर निकालने की प्रक्रिया को मल त्याग कहते हैं। पाचन और श्वसन के दौरान अपशिष्ट पदार्थ पैदा होते हैं। जब खाना हम लोग खाते हैं और पाचन होता है, आज हम सांस लेते हैं, उसके दौरान जो अपशिष्ट पदार्थ पैदा होते हैं, इन अपशिष्ट पदार्थों को शरीर से बाहर निकालना जरूरी होता है। जी हाँ, अगर नहीं निकलता तो फिर बॉडी में आपकी टॉक्सिन क्रिएट होते हैं। और पसीना भी देखिए, जो यूरिन होता है, मल है और पसीना भी ये अपशिष्ट पदार्थों में से ही आते हैं। पौधे भी अपशिष्ट पदार्थ पैदा करते हैं, सिर्फ ह्यूमन ही की बॉडी से अपशिष्ट पदार्थ नहीं निकलते, पौधों से भी अपशिष्ट पदार्थ निकलते हैं, ठीक है।
अब हम लोग स्लीपिंग टाइम ऑफ एनिमल्स की बात कर लेते हैं। तो इसमें स्लीपिंग टाइम में जो काऊ का स्लीपिंग टाइम है वो है फोर आवर्स, पाइथन उसका eighteen hours, giraffe two hours, cat twelve hours, lizard चौबीस घंटे सो जाती है। इवन लीजर्ड के बारे में है कि वो लगभग एक सीजन देखिए, ठंड में तो बिल्कुल दिखती नहीं है, तो चौबीस घंटे से लेके वो एक एक सीजन तक नहीं दिखती है। स्लॉथ जो है वो एटीन आवर्स का स्लीपिंग है और एलिफेंट जो है वो टू टू फोर आवर्स उसका स्लीपिंग है। ये सब चीज़ें आप लोग एक लिस्ट मैंने बना के दिया हुआ है कि आपके लिए कंफर्टेबल रहे पढ़ने में और याद करने में, इसको पूरा आप लोग याद करते रहें क्योंकि दो तीन क्वेश्चन ज़रूर इससे आते हैं। अब सम इंटरेस्टिंग टिडबिट्स की बात करते हैं। इंटरेस्टिंग जो फैक्ट्स हैं ह्यूमन बॉडी के बारे में वो आप लोगों को पता होनी चाहिए। तो देखिए मनुष्य के शरीर में कितनी हड्डियाँ होती हैं, दो सौ छः। सबसे लंबी हड्डी जो होती है वो थाई की होती है, जिसको फीमर बोलते हैं, ठीक है। और सबसे छोटी जो हड्डी होती है वो कान की होती है, जिसको स्टेप्स बोलते हैं, ठीक है, सबसे छोटी और सबसे बड़ी। ऑस्ट्रिच और एमो बर्ड कभी उड़ नहीं सकते हैं, ठीक है। और डक और मेढक, पैडेड फीट जो डक होता है और मेढक होता है वो पैडेड फीट की वजह से तैरते हैं, क्योंकि ये भी आपको पता रहना चाहिए कैरेक्टरिस्टिक्स है इनका कि इनके पैर पतले पतले इनके चौड़े होते हैं और आपस में जुड़े होते हैं, इनकी वजह से ये लोग स्विम कर पाते हैं, मतलब पानी में तैर पाते हैं। अब हम लोग बात कर लेते हैं स्लॉथ की। तो स्लॉथ जो होता है वो मंकी की तरह से ही होता है, लेकिन उसके स-, ये हमेशा जो पेड़ पे चढ़ के उल्टा लटका रहता है। तो ये स्लॉथ का बहुत इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स है, जैसा कि पिक्चर में शो किया हुआ है, वो उल्टा लटका हुआ है। और इसका जो स्लीपिंग टाइम है सत्रह से अठारह घंटे होता है, और ये पेड़ पे जिस पेड़ पर चढ़ जाता है उसी की पत्तियों को खाता रहता है, ठीक है। तो उसी चीज़ को मैंने यहाँ पे इंग्लिश और हिंदी में दोनों तरह से दिखाया, वो लिखा हुआ है, तो आप इसको देख लीजिए। अब हम लोग बात करते हैं एलिफेंट की। तो देखिए एलिफेंट जो होता है, एडल्ट एलिफेंट का जो रेगुलर डाइट होता है वो होता है two hundred K G green leaves. ये जो एलिफेंट होता है वो वेजिटेरियन होता है और ये पेड़ पौधे घास पत्तियाँ यही सब खाता है, फ्रूट खाता है। तो एडल्ट एलिफेंट का जो फूड होता है two hundred K G green leaves होता है। ये पानी और कीचड़ से खेलना बहुत पसंद करता है। इसका जो स्लीपिंग टाइम है थ्री टू फोर आवर्स है। अपने कान को हिलाता रहता है अपने आप को ठंडा करने के लिए।
In the herd of elephant oldest female is leader. जब भी इनका जब झुंड चलता है तो उसमें सबसे जो बुजुर्ग फीमेल होती है लीडर हो, वही लीडर होती है, लीड करती है। और इनके जो ग्रुप होता है उसमें बारह से, दस से बारह एलिफेंट्स होते हैं और बच्चे भी होते हैं, जैसा कि इस पिक्चर में दिखाया है कि एक बड़ी सी हथनी है, उसके साथ में एक छोटा उसका बेबी भी है। अब हम लोग बात कर लेते हैं टाइगर की। तो tiger has great sense of sight. जो टाइगर की जो देखने की जो सेंस होता है वो बहुत बहुत हाई होता है। और यह जो होता है वो ह्यूमन अगर रात में अगर देखने की बात की जाए तो ह्यूमन को जो दिखता है उससे सिक्स टाइम्स बेटर उसको देखता है। और it can move it ears in different direction to catch minor sounds. ये माइनर साउंड्स को सुनने के लिए अपने कानों को डिफरेंट डायरेक्शंस में मूव करा सकता है। स्पेशल प्लांट की बात की जाए तो उसमें नेप, नेपथेंस,
ले क्या बोलो। चॉकलेट है ले लो।
बाहर जाओ, उसे जूस बन जाएगा तो हमको ला के दे देना ना, डिस्टर्ब नहीं करना हमको, देखते रहो, उनसे जूस अपना ले लो, हमको ला के देना, दरवाजा चिपका दो। तो स्पेशल प्लांट्स की अगर भी बात की जाए तो नेपेंथेस की बात की जाए तो, तो इसमें यह स्पेशल काइंड का प्लांट है। यह जो होता है फ्रॉग, इंसेक्ट और माइस को खा लेता है। एक्चुअली यह जो स्पेशली ऑस्ट्रेलिया, इंडोनेशिया और मेघालय में पाया जाता है। इसमें से एक अलग टाइप की सुगंध निकलती रहती है जिससे जो फ्रॉग्स होते हैं, इंसेक्ट होते हैं, वो अट्रैक्ट होते हैं और जैसे वो आते हैं तो इनको अपने ये जो उनका ढक्कन टाइप का होता है उसमें बंद कर लेता है, कैप्चर कर लेता है। डेजर्ट ओक, तो डेजर्ट ओक जो होता है यह जो पौधा होता है वो ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है और यह इसकी जो हाइट होती है बारह से पंद्रह फीट होती है और इसकी जो जड़ें होती हैं बहुत नीचे जाती हैं और जब तक उसे पानी नहीं मिल जाती तब तक वो आगे बढ़ती रहती है नीचे जड़ें, ठीक है। इसके जो ट्रंक्स होते हैं है जो उनकी पानी को इकट्ठा करने की कैपेसिटी रखते हैं, ठीक है। तो इसीलिए जो जहाँ भी ये ऑस्ट्रेलिया, जहाँ भी ये डेजर्ट ओक पौधे पाए जाते हैं इनको पानी स्टोरेज के लिए भी यूज किया जाता है। अब हम लोग बर्ड्स की बात कर लेते हैं। तो birds have fixed eye position, इनकी जो आई पोजीशन होती है साइड में होती है और फिक्स्ड होती है, इसलिए ये अपने नेक को डिफरेंट डायरेक्शंस में हिला सकते हैं।
जो owl can move its necks up to 360 degree. Owl जो ऐसा बर्ड है जो 360 डिग्री अपने कान नेक को पूरा राउंड पूरा कर सकता है, नेक को मूव कर सकता है। It has maximum capacity rotate its necks neck. तो आउल में ये कैरेक्टरिस्टिक होता है कि अपने अपने पूरे नेक को एक सर्किल घुमा सकता है, ठीक है। Eagle, kites, vulture have strongest eyesight among birds. सारे बर्ड्स में जो सबसे ज़्यादा जिनकी आई साइट स्ट्रांग होती है वो है ईगल, काइट्स एंड वल्चर। और इग्रेट बर्ड जो होती है वो कैटल जो गाय भैंस होते हैं उनके बैक पे बैठी रहती है और वहीं से वो फीड अपने आप को फीड करती रहती है। तो इग्रेट के बारे में भी आपको पता होनी चाहिए। ये सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं जो कि मैंने नोट डाउन किया है, इनको आप लोग बहुत सीरियसली देखते रहिएगा, बहुत हेल्पफुल होगा आपके लिए। इंडियन रॉबिन की बात कर ली जाए तो इंडियन रॉबिन की हम लोग बात कर रहे हैं, साथ ही उससे पहले और भी चीज़ें देख लेते हैं। जो कुकू होती है, कोयल होती है, वो अपने अंडों को अपने नेस्ट में नहीं सेती है। Lays its egg in the nest of crow. वो अपना जो कुकू का कोयल होती है वो अपना नेस्ट नहीं बनाती है, घोंसला नहीं बनाती है और अपने अंडों को कौवे के घोंसले में सेती है, ठीक है। इंडियन जो रॉबिन्स होती है वो होती कि रोड साइड पे भी, रोड साइड में जहाँ भी कहीं अगर स्टोन्स पत्थर पड़े हुए तो उनके बीच में अपना नेस्ट बना लेती है, जैसा ये रोड साइड में पत्थर दिख रहे हैं। बर्ड्स है बोट शेप्ड बॉडी। जो बर्ड होते हैं उनकी जो बॉडी होती है बोट शेप में होती है, जैसे हमने देखा होगा। And wings and feathers to help in flying, और जिनके विंग्स और जो फेदर्स होते हैं उनको उड़ने में हेल्प करते हैं। अब हम लोग बात करते हैं शेल्टर की। शेल्टर मतलब आश्रय होता है। डिफरेंट एरियाज में हमारे देश में जो लोगों के जो घर हैं और घर के जो टाइप्स हैं उसके बारे में हम लोग डिस्कस करें। जैसा कि हम जानते हैं कि हमारा देश जो है बहुत ही डाइवर्स कंट्री है और उसमें अलग अलग भाषाएँ बोली जाती है, अलग अलग नृत्य किए जाते हैं, अलग अलग खाने हैं, अलग अलग रहन सहन है, अलग अलग बोली है, तो उनके और अलग क्लाइमेट भी है। पहाड़ी एरिया में बहुत ज़्यादा ठंड पड़ती है, डेजर्ट एरिया में बिल्कुल ठंड नहीं पड़ती, गर्मी ज़्यादा पड़ती है। मैदानी एरिया में दोनों मिक्स टेम्परेचर होता है, कहीं पे बहुत ज़्यादा बारिश होती है। तो ऐसे में जो आ, जो आ, जो शेल्टर्स होते हैं, घर होते हैं, उनके भी जो टाइप्स होते हैं वो भी चेंज हो जाते हैं, क्योंकि लोगों को फिर उसी हिसाब से क्लाइमेट के हिसाब से अपने रहन सहन को ढालना होता है। तो हम अब हम लोग बात करेंगे बैम्बू या वुडन हाउस की। तो बैम्बू या वुडन हाउस जो होते हैं वो रे जहाँ भी हैवी रेन्स अकर, जहाँ भी ज़्यादा बारिश होती है ऐसे एरिया में बने जाते हैं। इनमें क्या होता है कि बांस के खंभे होते हैं और बांस के खंभों के ऊपर जो शेल्टर्स बैम्बू या वुडन हाउस बनाए जाते हैं। और इस टाइप के जो घर होते हैं मेनली आसाम में बनाए जाते हैं, क्योंकि वहाँ पे बारिश बहुत होती है, तो बारिश से पानी से प्रोटेक्ट करने के लिए लोग ऐसा करते हैं।
अब हम लोग बात कर लेते हैं पत्थर के या लकड़ी के घर। तो पत्थर या लकड़ी के घर हिली एरिया में बनाए जाते हैं जहाँ पे heavy rains occur as well snow snow occur, जहाँ पे ज़्यादा बारिश और ज़्यादा जहाँ पे स्नो बर्फ़ गिरता है वहाँ पे ये बनाए जाते हैं। ये मोस्टली टू स्टोरी के होते हैं। नीचे का फ्लोर लोग अपने घर का सामान रखने में यूज करते हैं, बाकी फर्स्ट फ्लोर पे ये लोग रहते हैं। और ठीक है, इस टाइप के जो घर होते हैं जम्मू एंड कश्मीर और हिमाचल प्रदेश में बनाए जाते हैं। अब हम लोग बात कर लेते हैं डोंगा की। तो डोंगा एक बोट बोट हाउस होता है, हाउस बोट होता है और इसमें ये सिंपल टाइप का जो हाउस बोट होता है उनको डोंगा बोलते हैं। स्पेशली ये इसमें क्या होता है कि वुड कार्विंग नहीं होती है, इस पर लकड़ियों की नक्काशियाँ इस पर नहीं की होती, सिंपल हाउस बोट होता है। स्पेशली कश्मीर में ये पाया जाता है, ठीक है। और इसके इसमें जो लोकल लोग होते हैं कश्मीर के, उसको इसको रहने के पर्पज़ से इसको यूज करते हैं। अब बात आती है हाउस बोट की। तो जैसा कि हम लोग देख सकते हैं ये इसमें ये स्पेशल काइंड का हाउस बोट है जिसमें अलग अलग नक्काशियाँ की हुई हैं, विंडो बने हुए हैं, खूबसूरत वुड कार्विंग है इनके सीलिंग पे। तो ये हाउस बोट जो होते हैं made of wood and are, ये हमेशा पानी में रहते हैं। इस पे जो इसकी जो सीलिंग होती है इन पे ब्यूटीफुल का वुड कार्विंग नक्काशियाँ की गई रहती हैं। ये स्पेशली कश्मीर और केरला में पाया जाता है। कश्मीर जो बोट है, boat have wood carving on the ceiling. जो कश्मीर में जो बोट हाउस बोट पाए जाते हैं उन पे नक्काशियाँ की होती हैं इनके सीलिंग पे, और इनको खटमबंद बोलते हैं। अब हम लोग बात करते हैं मड हाउसेज की। तो जो मड हाउसेज होते हैं वो मिट्टी और लकड़ियों के बने होते हैं और ये एक्सेसिव हीट से हमारी रक्षा करते हैं। यह स्पेशली डेजर्ट एरिया में पाए जाते हैं जैसे राजस्थान और उनके गाँव में, क्योंकि राजस्थान में गर्मी बहुत ज़्यादा पड़ती है तो ये मड हाउसेज होते हैं वो गर्मी में ठंडा रखते हैं घर को, तो इसलिए मड हाउसेज लोग राजस्थान में प्रेफर करते हैं रहने के लिए। अब बर्ड्स एंड शेल्टर की बात कर लेते हैं। तो इसमें बहुत सारे बर्ड्स का मैंने लिस्ट बनाया हुआ है, टेबल बनाया हुआ है और इनके नेस्ट कैसे होते हैं इनके बारे में। तो ये पूरा अपने आप में एक टेबल फॉर्म है, एक टाइम, इसको आप लोग अच्छे से याद कर लीजिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि हमेशा ये पूछे जाते हैं। अब हम लोग बात कर लेते हैं जल की, वाटर की। तो जल क्या होता है? जल ही जीवन है, क्योंकि हमारे जो शरीर है उसका सेवेंटी परसेंट जो बॉडी हमारा बना हुआ वो भी जल का ही बना हुआ है। और हमारे जो पृथ्वी है उसका तीन चौथाई भाग भी जल से ही ढका हुआ है। तो हमारा जो शरीर है और हमारी जो पृथ्वी है उस पर हम लोग देख सकते हैं कि पानी का बहुत ज़्यादा जो है पानी ज़्यादा से ज़्यादा हिस्से पे पानी पाया जाता है। इसीलिए महासागर और इसीलिए पानी का हमारी लाइफ में बहुत इम्पोर्टेंट रोल है, क्योंकि हमारा शरीर ही सेवेंटी परसेंट है पानी का तो और उसको बॉडी को हमेशा डिटॉक्स करने के लिए, क्लीन करने के लिए भी पानी की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। और महासागर की जो औसत लवणता है वो वन थाउजेंड में पैंतीस ग्राम है और इजराइल का जो मृत सागर है इसकी लवणता एक लीटर में तीन सौ चालीस ग्राम है। तो ये आप लोगों को फैक्ट्स हैं, इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, you should know, ठीक है। तो आपको हमेशा याद रखना है इन सब पॉइंट्स को। अब हम लोग एक स्मार्ट वर्क है जिसको मैंने बनाया हुआ है और उसमें दिखाया गया है कि वाटर का जो 97% है वो महासागरों में है, जो कि नमकीन पानी होता है, यूज नहीं हम कर सकते हैं, ठीक है। और जो फ्रेश वाटर है ओनली थ्री परसेंट है, जिसका seventy two point two percent जो होता है पानी वो ग्लेशियर्स जो होते हैं, आइस कैप्स हैं और जमे हुए जो पानी है ग्लेशियर्स आइस कैप्स में वो हिस्सा है। बाकी twenty two point two percent water जो होता है वो ग्राउंड वाटर और सॉइल मॉइस्चर होता है, उसके फॉर्म में पानी इकट्ठा है। पॉइंट थ्री सिक्स वाटर जो वाटर स्टोर्ड है वो लेक्स में, तालाबों में, नदियों में और झरनों के रूप में पानी जो है वो पॉइंट थ्री सिक्स परसेंट जो वाटर है फ्रेश वाटर का उसको ये कवर करता है। तो ये जो परसेंटेज मैंने दिया हुआ है इसको भी थोड़ा-थोड़ा आप लोग इसको आप लोग अच्छे से याद कर लेना, समझ लेना, ठीक है। आप लोग को अंडरस्टैंडिंग क्लियर हो, अच्छे से समझ आए, इसलिए मैंने इसको स्मार्ट वर्क के थ्रू बना दिया है। बाकी एनसीईआरटी में भी जल का वितरण दिया गया है, इसको भी आप लोग अच्छे से याद कर लीजिएगा, ठीक है। जैसे महासागर का है 97.3%, बर्फ छत्रक जो आए फ्रोजन ग्लेशियर्स हैं टू परसेंट, भूमिगत जल है पॉइंट सिक्स एट परसेंट, झीलों का अलवण जल जो होता है वो है वो point zero zero nine percent, स्थलीय जल एवं नमकीन जो झीलें हैं उनका पानी point zero zero nine percent, वायुमंडल में जो पानी होता है ठीक है, जो जलवाष्प होता है उसको point zero zero one nine percent और नदियाँ जो होती हैं point zero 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 one percent जो पानी है वो नदियों का पानी। तो ये जल का वितरण दिखाया गया है, इसको आप लोग अच्छे से समझ लीजिएगा और याद कर लीजिएगा क्योंकि अक्सर ये पूछे जाते हैं।
अब हम लोग बात कर लेते हैं वाटर पोल्यूशन की। तो वाटर क्या पोल्यूशन कब होता है? जब पानी में कोई हानिकारक तत्व मिल जाए और उसकी गुणवत्ता खराब हो जाए और उसे पीने से जब ह्यूमन बॉडी बीमार पड़ने लगे तो उसको प्रदूषित जल कहते हैं। इसके कारण अनेक होते हैं, जैसे आजकल सीवेज वाटर इसका सबसे बड़ा मेन रीजन है, और औद्योगिक कचरे का जो बहाव है ये सबसे बड़े मेन रीजन्स हैं वाटर पोल्यूशन के, ठीक है। ठोस अपशिष्ट, जैसे जब ये जो कल कचरा होता है जो ये वाटर बॉडीज में जाके मिल जाता है, तो ये ठोस अपशिष्ट जो होते हैं वाटर पोल्यूशन का रीजन बहुत बड़े बनते हैं। कृषि रसायन, कृषि में जो रसायन यूज होता है ये भी बहुत बड़ा रीजन होता है वाटर पोल्यूशन का, ठीक है। तो इस चीज़ को आप अच्छे से समझते रहिए। वाटर साइकिल क्या होता है, जैसा नाम बता रहा है कि साइकिल, साइकिल मतलब जहाँ से आपने जिस पॉइंट से शुरू किया आप वहीं पे पहुँच गए तो एक साइकिल कंप्लीट हो गया। तो जैसे सूर्य की रोशनी में आ, क्या होता है, आ, आ, जो पानी गर्म हीट होता है, फिर वो भाप बनता है, भाप से फिर वो क्लाउड में चेंज होता है, फिर बारिश होती है, फिर वो बारिश फिर चला जाता है आ, पानी का रूप अंदर आपके ग्राउंड वाटर बन जाता है या नदियों झीलों में पानी इकट्ठा हो जाता है, तो फिर वो वाटर जैसे मैंने जहाँ स्टार्ट किया था वो फाइनली इतने सारे राउंड लेने के बाद फिर से वो वाटर में चेंज हो जाता है, ठीक है। तो ये टोटल पूरा ये जो साइकिल है चेंज होने का, पानी का, पानी को हीट होना, भाप बनना, फिर उसको क्लाउड में बदलना, फिर बारिश होना, फिर बारिश से फिर पानी वो पानी के रूप में फिर वापस आता है। तो ये पूरा जो एक साइकिल है, this is called water cycle. अब हम लोग बात करते हैं वाटर बॉर्न डिजीज। तो वाटर बॉर्न जो डिजीज होती है उनको जल जनित रोग बोलते हैं। उसमें कई सारी बीमारियां हैं जल जनित रोग में। हेपेटाइटिस है, डायरिया है, stomach infection, typhoid, chikungunya, cholera, jaundice, malaria, dengue, ये सारी बीमारियां जो हैं वाटर बॉर्न डिजीज होती हैं। मलेरिया के बारे में हम लोग बात कर लेते हैं। तो मलेरिया की जो बीमारी थी उसकी सबसे बड़ी, सबसे पहले जिस वैज्ञानिक ने खोज की थी उनका नाम था रोनाल्ड रॉस, ठीक है। इसके लिए उनको 1905 में नोबेल पुरस्कार से भी नवाजा गया, ठीक है। और ये मलेरिया बीमारी क्यों होती है, इस पे एक स्पेशल काइंड का जो मच्छर होती है, लेकिन ये फीमेल मच्छर होती है, फीमेल एनोफिलीज मॉस्किटो से मलेरिया फैलता है। जब ये फीमेल एनोफिलीज मॉस्किटो जब ह्यूमन बॉडी के संपर्क में आती है, काटती है, तब मलेरिया फैलता है। अगर कोई टेस्ट कराता है पेशेंट तो आरबीसी में पैरासाइट अगर पाया जाता है तो यह कंफर्म होता है कि ये पेशेंट को, इस पेशेंट को मलेरिया हुई है। और इस इसके ट्रीटमेंट में जो सिंसोना ट्री होता है, एक वाइल्ड ट्री होता है, उसके छालों का उपयोग करके दवा बनाई जाती है, तो इससे काफ़ी मलेरिया में हेल्प मिलती है। तो बार्क ऑफ सिंसोना ट्री दवा बनाने में प्रयोग करते हैं। अब हम लोग बात कर लेते हैं डेड सी की। तो डेड सी जैसा नाम रिजेंबल करता है, डेड मतलब मृत, सी मतलब सागर। तो मृत सागर का पानी सबसे नमकीन होता है। लगभग एक लीटर में 300 ग्राम, इसमें अगर एक लीटर पानी ली जाए तो उससे 300 ग्राम नमक बन जाता है। और मृत सागर में अगर कोई गिर जाता है तो फिर डूबता नहीं बल्कि तैरता रहता है, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स हैं डेड सी के बारे में, ये आप लोगों को पता होनी चाहिए। अब हम लोग बात कर लेते हैं डांडी मार्च की। तो डांडी मार्च की एक आंदोलन था जो कि महात्मा गांधी द्वारा मार्च 1930 में चलाया गया था। एक्चुअली हमारे देश में क्या हुआ था कि जो अंग्रेज़ों का राजकाज था तो बहुत सारे तो टैक्स लगाए गए थे, किसानों पे लगाए गए थे। जैसे किसान तो बहुत ज़्यादा गरीब हो, हो गए थे, दो टाइम का खाना भी वो अपने परिवार को नहीं दे पा रहे थे। और लेकिन उसके बाद ये, ये लोग नहीं माने, उन्होंने नमक पे भी टैक्स लगा दिया। तो इसी के खिलाफ महात्मा गांधी ने आंदोलन की थी और इसके लिए उन्होंने एक मार्च किया था जिसको दांडी मार्च बोलते हैं, ठीक है। इसके लिए उन्होंने ये अहमदाबाद से ये जो मार्च स्टार्ट किया था इन्होंने पद पद यात्रा की थी और ये पद यात्रा उन्होंने अपने अहमदाबाद से स्टार्ट किया और दांडी एक जगह है अरबियन सी पे, वहाँ पे जाके इन्होंने अपनी पद यात्रा ख़त्म की थी, इसीलिए इसको दांडी मार्च बोलते हैं, ठीक है। भारतीय अपना नमक नहीं बना सकते थे और नमक पे भारी टैक्स था, इसीलिए दांडी मार्च महात्मा गांधी ने की थी। ये अंग्रेज़ों के खिलाफ की गई एक आंदोलन थी, ठीक है। अब हम लोग ट्रैवल के बारे में देखेंगे। तो देखिए ट्रैवल के बहुत सारे रीजन्स होते हैं और हमारे देश में इतना बड़ा देश है और इतना डाइवर्सिटी से भी भरा है, तो इसके पीछे जो डाइवर्सिटी है उसके पीछे यही सारे रीजन्स हैं कि जो पहले का जब टाइम था तो हमारे देश में बहुत सारे राजा, बहुत सारे मतलब सल्तनत आए, बहुत सारे मुस्लिम आए, दिल्ली सल्तनत आए, बहुत सारे जो विदेशी आक्रमण हुए, फिर विदेशी आक्रमण हुए, फिर ऐसे भौगोलिक भी, क्लाइमेट भी, ऐसे कई बार ऐसे सिचुएशंस होते हैं, कई बार अकाल होती थी तो ऐसे में लोग अपने एक स्थान को छोड़ के दूसरे स्थान चले जाते थे। फिर अपने साथ अपनी संस्कृति भी लेके जाते थे, साथ में जहाँ पे जाते थे वहाँ की भी संस्कृति को अडॉप्ट कर लेते थे। तो इस तरह क्या होता है कि एक जो संस्कृति जो निकल के आई वो एक मिश्र टाइप की संस्कृति हुई। तो इस यात्रा के बहुत सारे बेनिफिट हमारे देश में जो इतना डाइवर्सिटी है उसके पीछे जो ट्रैवल है उसका बहुत बड़ा रीजन है। अगर आप लोग पॉलिटी में पढ़ेंगे तो आप लोग अच्छे से गहराई समझ पाएंगे कि ये जो ट्रैवल का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है हमारे देश में। जो बाहर से लोग आए हैं, फिर हाँ हम हम एक स्थान से दूसरे स्थान पे गए सर्वाइवल के लिए, कभी अकाल की वजह से, कभी दूसरे भौगोलिक रीजन की वजह से। तो ये बहुत बड़ा रीजन है हमारे देश में डाइवर्सिटी का। प्रसिद्ध विदेश यात्रियों की हम लोग बात कर लेते हैं, इम्पोर्टेंट टॉपिक है। तो देखिए मेगस्थनीज की बात की तो मेगस्थनीज चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आया था और ये ग्रीस का नागरिक था। उसने एक किताब लिखी थी जिसका नाम इंडिका है और इंडिका में आ, उसने उस टाइम में चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में किस तरह शासन चलता था, राजा और प्रजा के बीच कैसे संबंध हुआ करता था, उसने पूरे डिटेल में ये बताया हुआ है। फायान फायान एक चाइनीज पर्यटक था जो कि चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के समय में भारत आया हुआ था। ठीक है। हेनसांग, हेनसांग क्या था? एक बौद्ध सन्यासी था जो कि हर्षवर्धन के राज्य में आया था और हेनसांग जो था एक चाइनीज पर्यटक था और वो भारत में उसके आने के पीछे जो रीजन था वो नालंदा विश्वविद्यालय से अध्ययन करना था। अध्ययन करने के लिए वो नालंदा विश्वविद्यालय आया था और वो साथ में एक बौद्ध सन्यासी भी था। अल-बरूनी, तो अल-बरूनी क्या था? एक उज्बेकिस्तान से आया था और वो महमूद गजनी के साथ आया था। अल-बरूनी, उसने कई सारे बुक्स लिखे हुए हैं जिसमें उसने भारत में जो वाटर बॉडीज हैं जैसे तालाब, कुएं के बारे में काफ़ी लिखा है। जब वो यहाँ पे आया तो उसने देखा कि जो भारतीय लोग हैं वो वाटर बॉडीज को बनाने में बहुत एक्सपर्ट है, तो वो बहुत आश्चर्यचकित हुआ और उसने सारे जो अपने देखा है, सीखा है, उसने सारे एक्सपीरियंसेज अपने बुक में लिखे हुए हैं। वास्को डी गामा, तो वास्को डी डी गामा का तो नाम आप सबने सुना ही होगा। भारत के समुद्री मार्ग की खोज वास्को डी गामा ने की थी चौदह सौ अंठानवे में और उसको भारत में आने का पर्पस था बिजनेस था, ट्रेड एंड बिजनेस था। तो तो ये इसलिए ये वास्को डी गामा भारत में आया था। अब बात हम लोग कर लेते हैं इब्न बतूता। तो इब्न बतूता जो था वो मोरक्को का रहने वाला था और तुगलक के समय में वो भारत में आया था। उसने रिहल नाम की बुक लिखी है जिसमें भारत के बारे में बताया हुआ कि उसमें भारत की दशा क्या थी, राजाओं राजा अपनी प्रजा के साथ कैसे व्यवहार करते थे, राजा राजाओं के बारे में विस्तृत उसने अपने बुकों में लिखा हुआ है।
अब हम लोग बात कर लेते हैं अलॉय और इट्स कॉन्स्टिट्यूंट एलिमेंट्स है। अलॉय एंड इट्स कॉन्स्टिट्यूंट एलिमेंट्स का मतलब मिश्र धातु, जो धातु हैं और मिश्र धातु हैं, वो क्या कोई धातु कैसे बनता है, मिश्र धातु से बनता है, कौन-कौन धातुओं से मिलके बनता है, इसमें हम लोग इसकी चर्चा करेंगे। तो देखिए हम लोग देखो स्टील होता है वो आयरन और कार्बन का मिश्रण होता है, ठीक है। स्टेनलेस स्टील जो होता है वो iron, carbon, nickel and chromium का मिश्रण होता है। ब्रॉन्ज कॉपर एंड टीन का मिश्रण होता है। ब्रास कॉपर एंड जिंक का होता है, ठीक है। ड्यूराल्यूमिन जो होता है एल्युमिनियम ब्रॉन्ज, ड्यूराल्यूमिन जो होता है aluminium, bronze, manganese and magnesium का जो मिश्रण होता है उससे ड्यूराल्यूमिन बन के बनता है। और 22 कैरेट गोल्ड जो होता है उसमें गोल्ड और कॉपर मिक्स होता है। तो ठीक है, तो इस तरह हम लोगों ने देखा कि जो आला धातुएँ होती हैं वो किन किन धातुओं से मिलके बनी होती हैं। तो ये पूरा एक चार्ट है मैंने बनाया हुआ है, इसको आप लोग पूरे अच्छे से याद करते जाइए। जो भी टॉपिक्स मैं कवर कर रही हूँ बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं ईवीएस के प्रोस्पेक्टिव से, तो आप लोग इसको पूरे अच्छे से कवर करते रहिए। अब हम लोग देखेंगे सेपरेशन ऑफ सॉलिड कंपोनेंट। तो सॉलिड कंपोनेंट्स को जो होते हैं उनको कैसे अलग कर सकते हैं। जैसे मैनुअल सेपरेशन क्या होता है, जैसे हम चावल बीनते हैं तो हाथ के थ्रू हम लोग कंकड़ को अलग करते हैं, तो ये मैनुअल सेपरेशन बोलता है बोलते हैं। थ्रेसिंग है, बिनोइंग है, सीविंग है, फिल्टरेशन है, मैग्नेटिक सेपरेशन है। ये सॉलिड कंपोनेंट्स को सेपरेट करने का तरीका होता है, जिसके बारे में हम लोग आगे पिक्चर के माध्यम से अच्छे से समझेंगे। तो मैनुअल सेपरेशन में हम लोग देख रहे हैं कि चावल की एक बोरी हुई, एक व्यक्ति बैठा हुआ है प्लेट में लेके वो मोटे-मोटे जो इम्प्योरिटीज हैं उनको अलग कर रहा है। जैसे कंक चावल हम बीनते हैं तो मोटे-मोटे कंकड़ों को बीन के अलग कर देते हैं। This is called manual separation. अब हम लोग थ्रेसिंग, तो थ्रेसिंग में क्या होता है कि अनाज के एक झुंड को, अनाज की एक समूह को लेके जब हम उसको पीटते हैं और उससे जो अनाज अलग हो जाता है उसको थ्रेसिंग बोलते हैं। फॉर एग्जांपल गेहूँ के एक ढेर को लेके अगर हम पीटें किसी मोटी सतह पे तो गेहूँ के बीज अलग हो जाती हैं और जो घास फूस होता है वो अलग हो जाता है। तो this is called threshing.
अब हम लोग बात कर लेते हैं विनोइंग की। तो विनोइंग मतलब कि हवा के डायरेक्शन, हवा बह रही तो हवा के है सूप में हम किसी अनाज को लेके हवा के डायरेक्शन में जब उसको रखते हैं तो क्या होती है, जो घास फूस हल्की चीज़ें होती हैं वो दूर उड़ के दूर चली जाती है और जो अनाज होता है वो साफ़ होके उसका धीरे धीरे अनाज का ढेर बन जाता है। This is called winnowing, जैसा कि पिक्चर में दिखाया गया है। सेविंग, सेविंग मतलब छानना। जैसे हम आटे को छानते हैं तो ये सीविंग कहलाता है। तो जैसा कि इस पिक्चर में दिखाया गया है, जैसा इस पिक्चर में दिखाया गया है कि सीमेंट और बालू का मिश्रण है, उसको अलग एक बच्चा कर रहा है, तो this is called sieving. Sieving मतलब छानना। फिल्टरेशन, फिल्टरेशन में क्या होता है कि अगर पा, कोई पानी है उसमें कुछ इम्प्योरिटीज मिला हुआ है तो आ, उसको हम लोग अगर रख देंगे तो कुछ देर में क्या होता है कि नीचे जो सतह पे जो गंदगी होती है बैठ जाती है और पानी जो होता है वो ऊपरी सतह पे रहता ही है, तो उसको हम फिर अलग बर्तन में कर देते हैं और जो गंदगी है उसको हम अलग कर देते हैं। तो this is called filtration. जैसा पिक्चर में दिखाया गया है कि साफ पानी को दूसरे गिलास में डाल रहे हैं और जो इम्प्योरिटीज वो नीचे सतह पे बैठा हुआ है, थोड़ा सा पानी लास्ट में हम छोड़ देंगे, इम्प्योरिटीज अलग हो जाएगी और साफ पानी अलग हो जाएगा। मैग्नेटिक सेपरेशन जो होता है इसमें एक मैग्नेटिक पेपर का यूज करते हैं, उसकी हेल्प से एक हम कैन टाइप का बना लेते हैं और उसमें जब वाटर डालते हैं या जो भी वाटर जिसको हमें साफ़ करना होता है डालते हैं तो बूंद बूंद करके साफ़ से है साफ़ वाटर वो अलग इकट्ठा हो जाता है, जो गंदगी होता है उस पेपर पे रह जाता है। जैसे इस पेपर सिंपल से पेपर को मोड़ के उसका कोन टाइप के शेप में बना दिया जाता है, फिर उसको सेट कर दिया जाता है, उसी के थ्रू पानी डाला जाता है, जो इम्प्योरिटी वाला वाटर फाइनली प्योर वाटर अलग हो जाता है और इम्प्योरिटी जो होती है उस पेपर पे रह जाती है। तो इवेपोरेशन क्या होता है, जहाँ भी पानी इकट्ठा होता है वो सनलाइट या हीट के जब संपर्क में आता है तो पानी भाप बनने लगती है, यह स्वतः प्रक्रिया है और जब भाप में बनने की जो प्रक्रिया होती है उसको वाष्पीकरण कहते हैं। तो the process of conservation of water is called evaporation. It takes place continuously when when wherever water is present. ठीक है। कंडेंसेशन क्या होता है इसको हम समझ लेते हैं। वो प्रक्रिया जिसमें पानी का भाप पानी में बदल जाता है। जो भाप था, जैसे कि हमने वाटर साइकिल की जब बात की थी, पहले वो भाप में बदल रहा था, फिर बादल में बदल रहा था, फिर बारिश हो रही थी। तो जो पानी का जो भाप का जो प्रोसेस है फिर से पानी में बदलना, जैसे यहाँ भाप है और भाप को कुछ देर हम रख देते हैं तो धीरे धीरे फिर पानी में बदल जाता है। ये जो प्रोसेस होता है इसको कंडेंसेशन बोलते हैं। यह भाप का पानी में अवस्था परिवर्तन होता है उसको कंडेंसेशन बोलते हैं, ठीक है। तो कंडेंसेशन क्या होता है? भाप का पानी में अवस्था परिवर्तन को कंडे अरे, इसको बोलते हैं condensation. Different kinds of dances in India. Bharat में जो डांस नृत्य है वो विभिन्न प्रकार के हैं। तो भारत के जो नृत्य है उनको दो भागों में विभाजित कर सकते हैं। एक तो क्लासिकल डांस फॉर्म बोलते हैं और एक फोक डांस फॉर्म होता है, ठीक है। इसको दो ब्रॉड कैटेगरी में हम लोग बोल सकते हैं। तो ये ट्रेडिशनल आर्ट फॉर्म है, डांस फॉर्म है, ये आप लोगों को पता रहनी चाहिए ये। हाँ, तो सम ट्रेडिशनल आर्ट्स फॉर्म, पहले हाँ डांस फॉर्म है उसको हम बाद में देखेंगे, पहले ट्रेडिशनल आर्ट्स फॉर्म देख लेते हैं। जैसे जामदानी जो है वेस्ट बंगाल का आर्ट फॉर्म है, पश्मीना एंड शाहतूत जो है जम्मू, पश्मीना जैसा ये क्या होते हैं, अलग टाइप के भेड़ होते हैं जो कि लद्दाख में पाए जाते हैं, लेकिन इनसे लद्दाख वाले जो होते हैं, जो ऊल होते हैं उसको काट के कश्मीर वालों को दे देते हैं और कश्मीर वाले फिर पश्मीना शॉल बनाते हैं। तो ये पश्मीना शॉल बहुत महंगे होते हैं और बहुत प्रीमियम क्वालिटी के होते हैं। तो पश्मीना एंड शाहतूत जो है वो जम्मू एंड कश्मीर का आर्ट फॉर्म है। ये पटोला है गुजरात का, बंधाना डिजाइन जो है राजस्थान एंड गुजरात में का आर्ट फॉर्म है। चिकनकारी लखनऊ का, मूंगा सिल्क आसाम का, पोचमपल्ली आंध्र प्रदेश का, परफ्यूम्स जो हैं वो कन्नौज के बहुत फेमस हैं, शॉल्स हैं कुल्लू के शॉल्स बहुत फेमस हैं, एम्ब्रॉयडरी जो होती है जम्मू एंड कश्मीर की बहुत फेमस होती। ये आर्ट्स फॉर्म्स हैं, ट्रेडिशनल हैं, जो बहुत पुराने समय से मतलब उस सिटी की या स्टेट की मतलब फेमस कारीगरी में से एक है, जिसके लिए वो लोग फेमस हैं। Different kinds of folk dance. अब हम लोग बात की थी ना क्लासिकल डांस फॉर्म में फोक डांस फॉर्म है, तो फोक डांस में जो होता है वो देखिए गरबा है, गरबा गुजरात का है, बहुत फेमस फोक डांस है। ये भांगड़ा एंड गिद्धा जो पंजाब का है, चीरो जो है मिजोरम का डांस फॉर्म है, रॉफ एंड डामिली जो है जम्मू एंड कश्मीर का डांस फॉर्म है, तामसर एंड लावनी जो है महाराष्ट्र का, बिहू आसाम का, बैम्बू जो मणिपुर का, घूमर जो है हरियाणा का डांस फॉर्म है, अच्छा अंचाहू जो है उड़ीसा का डांस फॉर्म है। Different kinds of paintings in India, जो जो इंडिया का जो डिफरेंट काइंड्स ऑफ जो पेंटिंग्स हैं उसको तो ये पेंटिंग्स हैं इंडिया के, वो काफ़ी फेमस हैं। जैसे चित्रकाथी पेंटिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार क्वेश्चन में आया हुआ है। तो ये जो महाराष्ट्र का है, ये चित्रकाथी पेंटिंग महाराष्ट्र का पेंटिंग है। और ये इसमें क्या होता है कि नेचुरल जो कलर से ये लोग कलर यूज करते हैं और इस पर स्टोरी डिपिक्ट होती है। उसको पूरा को आप जब देखेंगे तो लगेगा कि अपने आप में जो जैसे जैसे पेंटिंग की होती है वो स्टोरी फॉर्म में होती है, ठीक है। कमलकारी पेंटिंग जो होती है वो आंध्र प्रदेश का है और इसमें नेचुरल कलर यूज करते हैं और ये कपड़ों पे ब्लॉक पेंटिंग के रूप में की जाती है। ये जितने भी पेंटिंग्स हैं ये कपड़ों पे की जाती है, इसमें नेचुरल कलर यूज होते हैं। जितना हम पढ़ेंगे चित्रकाथी हो, कलमकारी हो, मधुबनी पेंटिंग हो, पत्ता पेंटिंग हो, फाड़ पेंटिंग हो, ये सारे कपड़ों पे की जाती हैं और इस पर नेचुरल कलर यूज। जैसे मधुबनी पेंटिंग बहुत फेमस है, ये बिहार का बहुत ही, बिहार से बिलोंग करता है और इसे प्लांट्स, एनिमल्स, बर्ड्स, ह्यूमन, इनकी स्टोरी डिपिक्ट होती है। और इसमें क्या है, नीले कलर बनाने के लिए इंडिगो का यूज करते हैं, येलो कलर के लिए टर्मरिक यूज करते हैं और नॉर्मल फ्लावर्स को ये लोग यूज करते हैं कलर बनाने के लिए। Special kinds of paste of grinded rice, ये लोग राइस को पीस करके वो लोग यूज करते हैं पेंटिंग को ग्लोरीफाई और चम चमकीला बनाने के लिए। तो मधुबनी आर्ट जो आर्ट है बहुत फेमस है, ठीक है। बाकी फाड़ पेंटिंग है राजस्थान का है, ये कपड़ों पे की जाती हैं। पाता पेंटिंग जो है पता वो उड़ीसा का है, उड़ीसा से बिलोंग करता है, नेचुरल कलर यूज होते हैं और कपड़ों पे होते हैं। अब क्लासिकल जो डांस फॉर्म्स हैं भारत के, उसको भी हम लोग देख लेते हैं। जैसे ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये मैंने इसीलिए टेबल फॉर्म में दिया कि आप लोगों को याद करने में आसान हो। जैसे भरतनाट्यम है वो किस स्टेट का डांस फॉर्म है? तमिलनाडु का। कथकली केरला का, कथक यूपी का, उड़ी उड़ीसी जो है उड़ीसा का है, मणिपुर जो मणिपुरी डांस है वो मणिपुर का है, मोहिनीअट्टम केरला का है, कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश का है, और सत, सत्रिया जो डांस फॉर्म है वो आसाम का है, ठीक है। अब हम लोग बात कर लेते हैं जैव विविधता की। तो जैव विविधता क्या होती है, उसको इंग्लिश में हम लोग बोलते हैं बायोडाइवर्सिटी। बायो मतलब जीव, डाइवर्सिटी मतलब विभिन्नता, ठीक है। तो जब जीवों में विविधता, जीव और विविधता, इसको हम लोग बोलते हैं जैव विविधता। साधारण भाषा में किसी निश्चित भौगोलिक क्षेत्र में पाए जाने वाले जीवों की संख्या और उनकी विविधता जो होती है उनको जैव विविधता बोलते हैं। मान लीजिए आप किसी जंगल फॉरेस्ट में गए हैं, वहाँ पे कितने कितने सारे जीव पाए जा रहे हैं और उन जीवों में कितनी वैरायटी होती है, उसको जैव विविधता बोलते हैं, बायोडाइवर्सिटी बोलते हैं। मान लीजिए एक फॉरेस्ट है, उसमें बहुत सारे जीव पाए जा रहे हैं, बहुत विविध विविध तरीके की उसमें जानवर पाए जा रहे हैं, तो हम बोलेंगे कि ये जो फॉरेस्ट है वो बहुत ही बहुत ज़्यादा बायोडाइवर्सिटी से भरा हुआ है। तो तो इस तरह ये सब चीज़ें होती हैं। इसका संबंध पौधों के प्रकार से होता है, प्राणियों से तथा सूक्ष्म जीवाणुओं से है, ठीक है। प्राणी मतलब जीव जंतु जो हैं उनकी आनुवांशिकी और उनके द्वारा निर्मित पारितंत्र से है, क्योंकि जहाँ भी फॉरेस्ट भी हम लोगों ने पढ़ा कि ये अपने आप में एक Ecosystem है, क्योंकि वहाँ पे जैविक और अजैविक कंपोनेंट्स आपस में एक दूसरे के साथ कोरिलेशन होता है और एक दूसरे पे लोग डिपेंडेंट होते हैं। यह पृथ्वी पर पाए जाने वाले जीवधारियों की परिवर्तनशीलता, एक ही प्रजाति तथा विभिन्न प्रजातियों में परिवर्तनशीलता तथा विभिन्न परितंत्रों की विविधता से संबंधित है। ठीक है, तो समझ गए होंगे आप लोग कि किसी एरिया में, एक भौगोलिक एरिया क्षेत्र में के जो पाए जाने वाले जीवों की जो संख्या है और उनमें कितनी वैरायटी है, और ये वैरायटी डिपेंड करती है कितने पौधे हैं, किस पौधों के जो प्रकार हैं, उसमें प्राणी हैं, जो सूक्ष्म जीव हैं, उनके जो वैरायटी पे डिपेंड करता है, उनकी संख्या पे डिपेंड करता है। ठीक है, तो जो बायोडाइवर्सिटी होती है वो तीन प्रकार की होती है, जेनेटिक जिसको अनुवांशिकी बोलते हैं, और एक स्पीसीज डाइवर्सिटी प्रजाति बोलते हैं, और तीसरा Ecosystem डाइवर्सिटी पारितंत्रिक जैव विविधता बोलते हैं। ठीक है, इसको हम लोग ऐसे स्मार्ट आर्ट आर्ट के माध्यम से ज़्यादा आसानी से समझ सकते हैं। जैसे आनुवांशिकी जो जैव विविधता होती है, यह भिन्नता आनुवांशिकी लेवल पे है। तो आनुवांशिकी जैव विविधता वह होती है जिसमें अगर आनुवांशिकी लेवल पे अगर कोई भिन्नता जो पाई जाती है उसको आनुवंशिकी जैव विविधता बोलते हैं। ठीक है, जैसे भारत में पचास हज़ार से अधिक आनुवांशिकी रूप से भिन्न धान पाए जाते हैं। जैसे में धान देश में धान की लगभग पचास हज़ार से अधिक वैरायटी पाई जाती है। और ये वैरायटी क्यों पॉसिबल है? आनुवांशिकी लेवल पे ये दो ये जो धान की वैरायटीज हैं वो अलग हैं। तो इनको हम क्या बोलते हैं कि हमारे देश में बहुत सारा डाइवर्सिटी है, लेकिन ये डाइवर्सिटी किस टाइप की डाइवर्सिटी है? आनुवांशिकी लेवल पर डाइवर्सिटी है, तभी पचास हज़ार से अधिक धान की वैरायटी पाई जाती है। ठीक है, अब हम लोग बात करते हैं प्रजाति जैव विविधता की। तो यह भिन्नता जाति लेवल पे होती है। ठीक है, जैसे वेस्ट घाटी के जो उभयचर जातियों की विविधता होती है वो पूर्वी घाटी के जो जो जात घा जो जीव होते हैं उनसे अलग होती है और अधिक होती है। ठीक है, तो इससे क्या पता चला कि जाति लेवल पे भी भिन्नता होती है। ठीक है, एक ही जीव, एक ही जैसे मान लो धान का ही था, लेकिन धान की अलग टाइप की वैरायटी हुई, उसी तरह से उभयचर जाति जो हुए वो जो वेस्ट घाटी वाले होते हैं और जो पूर्वी घाटी होते हैं उनमें अलग विविधता अधिक पाई जाती है। तो इस तरह का हम लोगों ने देखा कि एक एक स्पीसीज लेवल पे डिफरेंस डिफरेंसेज हमें देखने को मिलती है, तो इसको प्रजाति बोलते हैं। ठीक है, और जब पारितंत्र लेवल पे जब डिफरेंसेस देखने को मिलती है, जैसे वर्षा वन हुए भारत के रेगिस्तान हुए, तो इनका क्या है कि पारितंत्र लेवल पर हम डिफरेंस देखते हैं, वर्षा वन अलग होते हैं, भारत के जो रेगिस्तान अलग हैं, और सबका अपना अपना Ecosystem, वर्षा वन का भी अलग Ecosystem है, भारत के रेगिस्तान का भी है, लेकिन इनको अगर आपस में तुलना की जाए तो इनकी पारितंत्र लेवल पे बहुत सारे डिफरेंसेस हमें देखने को मिलेगी। तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे, पारितंत्रिक जैव विविधता। ठीक है, तो I hope आप लोगों को ये टॉपिक अच्छे से समझ आया होगा। जब किसी जीव का अंतिम सदस्य मर जाता है और फिर उस जाति का विश्व में कोई जीवित जीव अस्तित्व नहीं होता है तो उसको एक्सटिंक्ट एनिमल या विलुप्त जीव कहते हैं। ठीक है, जैसा कि इस पिक्चर में दिखाया है कि मॉरिशस का जो डोडो पक्षी है वो मानव शिकार के कारण विलुप्त हो गया। तो ये जो डोडो पक्षी है वो आज के टाइम में विलुप्त जीव है। ठीक है, जब किसी जीव का प्राकृतिक वातावरण बदल जाता है और उसमें बदले हुए वातावरण से जीवित रहने की क्षमता नहीं होती है तब ऐसा होता है। ठीक है, तो कोई जीव क्यों विलुप्त होता है? क्योंकि उसमें जो प्राकृतिक वातावरण अगर अचानक से बदल गया और वो उस वातावरण में सर्वाइव नहीं कर पाता है तो धीरे धीरे एक्सटिंक्ट हो जाता है। अब हम लोग बात करेंगे वल्नरेबल स्पीसीज, उसको सुभेद्य प्रजाति कहते हैं। इसमें जो वे प्रजाति शामिल होती हैं जिन्हें यदि अगर संरक्षित नहीं किया गया आ, या उनके विलुप्त होने में जो सहयोगी कारक हैं यदि जारी रहें तो निकट भविष्य में उनके विलुप्त होने का खतरा रहता है, तो उनको सुभेद्य प्रजाति या वल्नरेबल स्पीसीज कहते हैं। इनकी संख्या अधिक कम होने के कारण इनका जीवित रहना सुनिश्चित नहीं है, क्योंकि इनकी जो क्या होती है वल्नरेबल जो स्पीसीज होती है इनकी संख्या काफ़ी अगर अचानक से ज़्यादा कम हो गई है तो फिर ये होता कि इन फ्यूचर ये लोग विलुप्त हो सकते हैं, तो इनको संरक्षित करने की ज़रूरत पड़ती है। और अब हम बात करते हैं संकटापन्न एनिमल्स, इंडेंजर्ड एनिमल्स। ठीक है, तो उसमें पिक्चर में दिखा है कि जो रेड पांडा होते हैं वो इंडेंजर्ड एनिमल्स की लिस्ट में आते हैं, क्योंकि इनकी अब संख्या बहुत कम रह गई है। इसमें वो प्रजाति सम्मिलित हैं जिनके विलुप्त होने का खतरा है। International Union for the Conservation of Nature and Natural Resources IUCN विश्व के सभी संकटापन्न प्रजातियों के बारे में एक रेड लिस्ट जारी करते हैं और सूचना प्रकाशित करते हैं, और उसमें इंडेंजर्ड जो एनिमल्स होते हैं उन्हीं की लिस्ट लोग जारी करते हैं। ठीक है, तो जो को इन फ्यूचर में खतरा होने का डर है और जिसके आईयूसीएन ने अपने एक लिस्ट भी जारी की है कि इनको संरक्षित करना ज़रूरी है, तो ये संकटापन्न इनको इंडेंजर्ड एनिमल्स बोलते हैं।
अब हम लोग बात कर लेते हैं रेयर स्पीसीज की। तो रेयर स्पीसीज को हिंदी में बोलते हैं दुर्लभ प्रजाति। जैसे मालाबार के जो सिवेट हैं वो रेयर स्पीसीज में आते हैं, जैसा कि पिक्चर में ये मालाबार सिवेट को दिखाया गया है। संसार की इन प्रजातियों की संख्या बहुत कम है। ये प्रजातियाँ कुछ स्थानों पर ही सीमित या बड़े क्षेत्र में विरल रूप से बिखरी हुई हैं। ठीक है, तो मतलब बहुत कम इनकी संख्या रह गई है संसार में, या इनकी कुछ स्थानों पे ही इनकी जो प्रजाति देखने को मिलती है। तो इनको रेयर स्पीसीज, रेयर जैसा नाम बता रहा कि रेयर ही कभी कभार कहीं पे किसी एरिया में दिख जाते हैं, तो इनको दुर्लभ प्रजाति बोलते हैं, जैसे मालाबार सिवेट। अब वन्य जीवन संरक्षण अधिनियम सेवन नाइनटीन सेवेंटी टू क्या है, इसको जान लेते हैं। तो वन्य जीवन संरक्षण अधिनियम जो है वन्य जीवों के संरक्षण के तहत ये बनाया गया था और इसको 1972 में इसको लाया गया था। और इसमें क्या, इसका लाने का प्रावधान यह था कि जंगली जीवों और पौधों की जो विभिन्न प्रजाति हैं उनको संरक्षित कर, संरक्षित करने के लिए वन्य जीवन संरक्षण अधिनियम आया था। इसमें क्या होता है कि इनके जो जंगली जीव हैं उनके आवास का भी प्रबंधन किया जाता है, ताकि उनके आवास का, उनके खान पान का, उनके रहने का, हर चीज़ का प्रबंधन किया जाता है, उनको संरक्षित किया जाता है। जंगली जो जीव हैं, पौधे हैं, उनकी विभिन्न प्रजातियों को भी संरक्षण प्रदान किया जाता है। उनसे बनने वाले जो वस्तु हैं, वस्तुओं के विनिमय और उनके नियंत्रण के लिए एक कानून ढांचा भी तैयार किया गया है 1972 के एक्ट के माध्यम से, ताकि वन जंगली जो पौधे हैं, जानवर हैं, आ, उनको कोई नुकसान ना पहुंचा सके, जंगली जीवों की तस्करी ना हो सके, तो उसके लिए कानून भी लाया गया है। ठीक है, अब हम लोग बात कर लेते हैं झूम झूम कृषि। झूम कृषि क्या होता है, मोस्टली यह मुख्य रूप से असम, मणिपुर, मिजोरम, नागालैंड में किया जाता है। यह भारत के उत्तर पूर्व में ये कृषि मुख्य रूप से प्रचलित है और इसमें जो होता है मक्का, मिर्च, चावल, सब्जी उगाई जाती है। ये इस खेती में क्या होता है कि पेड़ों को काट कर जला दिया जाता है और भूमि को साफ कर दिया जाता है, फिर पूरा ये पुराने उपकरणों से जुताई करके खेती की जाती है। ठीक है, तो उसको झूम खेती। और झूम खेती में के, इसके एक करेक्टरिस्टिक्स और है कि इसमें क्या होता है, कुछ साल एक जगह पे खेती की जाती है, फिर फिर जो लोग करने वाले होते हैं वो फिर दूसरे स्थान पे चले जाते हैं, फिर वहाँ जंगल को साफ करते हैं, फिर वहाँ पे खुदाई करके मिट्टी को साफ करके पुराने उपकरणों की सहायता से फिर खेती करते हैं। तो एक तरह से ये स्थानांतरीय कृषि भी बोला जाता है। ठीक है, तो बट इसका साइड इफेक्ट ये है कि इस तरह से जो वन्य जीव हैं, बायो जो डाइवर्सिटी है, उससे काफ़ी इसको ये नुकसान, झूम खेती जो है वो बायोडाइवर्सिटी को, जंगल को, इको जंगल फॉरेस्ट Ecosystem को काफ़ी डिस्टर्ब करता है, उसको नुकसान पहुंचाता है।
चिपको आंदोलन क्या होता है? चिपको आंदोलन बहुत ही फेमस आंदोलन है और ये वन्य जीवों और से ही जुड़ा हुआ, इसीलिए हम लोग इसको यहाँ पे देखेंगे। तो यह आंदोलन चमोली जिले में रेनी गांव में 1973 में शुरू हुआ था। यह पेड़ों और जंगल को काटने से रोकने के लिए हुआ था। इसीलिए एक्चुअली इस चिपको आंदोलन में क्या हुआ था कि जिन लोगों ने आंदोलन की शुरुआत की थी वो लोग पेड़ों को चिपक के और चिपक के वहीं पे खड़े हो जाते थे उसको पकड़ के, ताकि जो लोग हैं पेड़ों की कटाई ना कर सकें। इसीलिए इस आंदोलन का नाम चिपको आंदोलन पड़ गया। इस आंदोलन की शुरुआत चंद्र चंडी प्रसाद भट्ट और गौरी देवी ने की थी और इसका जो नेतृत्व जिन्होंने किया था वो सुंदरलाल बहुगुणा ने की थी। तो इसीलिए ये जो आंदोलन था बहुत फेमस आंदोलन हुआ था। और चिपको आंदोलन का नाम चिपको इसीलिए पड़ा कि जो लोग इस इसको नेतृत्व कर रहे थे और जो लोग, बहुत सारे लोग इसमें बहुत बाद में लोग जुड़े और लोग पेड़ों को पकड़ के खड़े हो जाते थे, चिपक जाते थे और उसको हग करके, इसीलिए इसका नाम चिपको आंदोलन पड़ा। वन्य अधिनियम 2007 अब हम लोग देखेंगे। तो इस अधिनियम के अनुसार जो लोग वन में कम से कम 25 साल से रह रहे हैं उन्हें उस भूमि और उस पे उपजाए गए जो उपज है उस पे उनको पूरा अधिकार दिया गया वन अधिनियम 2007 के माध्यम से। ठीक है। अब वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 को हम लोग देख लेते हैं। इस अधिनियम के माध्यम से क्या हुआ कि मुख्य रूप से जो जंगली जीव या पौधे हैं जो विलुप्त होने से बचाना और उन्हें संरक्षित करना इस वन्य अधिनियम का मतलब जो उद्देश्य था। दूसरा जो उद्देश्य है वो है इन्हें इसे वन्य जीवों की अवैध तस्करी व्यापार को रोकने के लिए लाया गया था। फिर तीसरा जो जो एम था 2003 में इस अधिनियम में संशोधन किया गया जिसके तहत जुर्माना और सजो सजा और को और कठोर बना दिया गया ताकि वन्य जीवों की तस्करी को रोका जा सके। ठीक है, और वन्य जीवों को संरक्षित बहुत बेहतर तरीके से किया जा सके। आर्टिकल 51 ए जी के तहत अन्य वन्य वन जीवों सहित पर्यावरण की रक्षा करना हर नागरिक का कर्तव्य है, ये भी प्रावधान में रखा गया है। तो ठीक है, तो वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 का उद्देश्य क्या था आप लोगों को समझ गया गया होगा कि जंगली जीवों पौधों को विलुप्त होने से बचाना, संरक्षित करना, उनको तस्करी से रोकना, फिर जुर्माना और सजा को और कठोर बना दिया गया कि ताकि जो लोग तस्करी और वन्य जीवों को नुकसान पहुंचाते रहते हैं फ़ायदे के लिए वो उसको उससे करने से डरें। और बाकी आर्टिकल 51 ए जी लाया गया जिसमें वन्य जीवों की रक्षा करना हर नागरिक का कर्तव्य भी बताया गया।
ठीक है, तो ये था कंप्लीट ईवीएस जो कि कंप्लीट हो गया। अब हम लोग क्वेश्चंस करेंगे। तो देखिए पहला क्वेश्चन है कि वाष्पीकरण की प्रक्रिया निम्नलिखित में से किस स्थिति में सबसे धीमी होगी? तो सबसे धीमी जब होगी, देखिए इसमें ऑप्शंस दिए गए हैं, आ, जब सतह क्षेत्र और तापमान दोनों में वृद्धि हो, नहीं, सतह क्षेत्र बढ़ता है और तापमान घटता है, सतह क्षेत्र घटता है लेकिन तापमान बढ़ता है, सतह क्षेत्र और तापमान दोनों में कमी होगी। जी हाँ, देखिए वाष्पीकरण क्या होता है, जब भी वाष्पीकरण की जो प्रोसेस होता है वो ऑटोमेटिक कंटिन्यूस नहीं चलता रहता है। जहाँ भी हीट मिलता है, सूरज की रोशनी मिलती है, तो वाष्पीकरण की प्रक्रिया अपने आप होती रहती है। तो जब तापमान में कमी होगी और सतह क्षेत्र भी छोटा ही होगा तो नेचुरल सी बात है उसका जो वाष्पीकरण की जो प्रोसेस होगा वो भी धीमा हो जाएगा। अब हम लोग सेकंड क्वेश्चन देखेंगे, भारत के किस क्षेत्र में स्थानांतरित खेती करने का रिवाज है। तो स्थानांतरित, जैसे मैंने बताया अभी पीछे झूम झूम खेती की बात की, तो झूम खेती को ही स्थानांतरित खेती बोलते हैं। और अभी मैंने पढ़ाया भी कि उत्तर पूर्वी क्षेत्र जो भारत का है उसमें स्थानांतरित खेती करने का आ, रिवाज है। इस पे हम लोग टिक करते चलते हैं, आप लोग के लिए कंफर्टेबल रहेगा पहला ये, और इसमें ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सी ग्रीन हाउस गैस हैं? तो ग्रीन हाउस गैस जो होती हैं वो देखिए सी ओ टू भी होता है, मीथेन भी होता है, जलवाष्प भी होता है। तो तीन फोर्थ ऑप्शन उपयुक्त सभी जो हैं वो ग्रीन हाउस गैस होती हैं। ठीक है, नीचे दिया गया कौन सा एक समूह जड़ों का समूह है? तो जैसे चुकंदर है, आलू है, अदरक है। तो देखिए आलू जो होता है वो तने में उसका काउंट होता है, और जो अदरक है वो भी तना होता है। तो देखिए अदरक, हल्दी, आलू ये सब क्या होते हैं, इनको आप जड़ का समूह नहीं बोल सकते हैं। तो इसका fourth option will be right. गाजर, चुकंदर जो मूली होता है ये कम्प्लीटली ये जड़ होते हैं। बाकी जहाँ भी हल्दी है, अदरक है, आलू है, ये तना होते हैं। ये तना जहाँ भी आप इसको डिटेल में आ, आप लोग देख सकते हैं। ये सब चीज़ें आप याद रखना, ठीक है, कि आलू, अदरक, हल्दी का जो ये है इनको जड़ों में, जड़ों के समूह में काउंट नहीं किया जाता है, इनको तने में लिया जाता है। रेगिस्तानी ओक का नाम एक पेड़ है जो पाया जाता है, कहाँ पाया जाता है? ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। ठीक है, जैसे मैंने डेजर्ट ओक की बात की थी ना, डेजर्ट ओक को ही रेगिस्तानी ओक बोलते हैं। कहाँ पाया जाता है? ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है।
निपेंथिस वह पौधा जो शिकार करता है कि विषय में निम्नलिखित कथनों द्वारा विचार कीजिए। यह पौधा ऑस्ट्रेलिया, इंडोनेशिया और भारत में पाया जाता है, सही है। इसका आकार घड़े जैसा होता है और इसका मुंह एक पत्ती से ढका होता है, ठीक है, ये भी सही है, जैसे मैंने पढ़ाया था। यह कीड़े, छोटे कीड़े मकोड़ों को फंसाकर उनका शिकार करता है, सही है। यह छोटे छोटे कीड़े मकोड़ों को खींचने के लिए मोहक आवाज़ निकालता है, जी हाँ नहीं, मोहक आवाज़ नहीं निकालता, फ्रेगनेंस जिसे फ्रेगनेंस निकल निकालता है जिससे वो लोग अट्रैक्ट होते हैं और उसमें फंस जाते हैं। तो इसका वो fourth option will be right, A B and C. Bharat की आज़ादी से पहले महात्मा गांधी ने जिस दांडी के समुद्र तट पर तक अपनी यात्रा, प्रसिद्ध यात्रा की थी, वो भारत के नीचे दिए गए किस राज्य में स्थित है? तो हम लोगों ने अभी दांडी मार्च पढ़ा था तो पता था कि मैंने बताया था ना कि गुजरात के अहमदाबाद से उन्होंने स्टार्ट की थी और अरेबियन सी के दांडी तक वो मार्च के लिए गए, तो वो गुजरात राज्य में स्थित है, ठीक है। उच्च ज्वार ज्वर तेज बुखार के साथ कपकपी, जिसका उपचार सिंकोना पेड़ की छाल से किया जा सकता है, वह है किसमें ऐसा बुखार आता है और सिंकोना ट्री का प्रयोग करते हैं तो वो है बीमारी मलेरिया। चेराओ नाच कहाँ के लोग करते हैं? मिजोरम में करते हैं, ठीक है। जैसे हमने डांस फॉर्म अभी देखा तो मिजोरम का ये फोक डांस में आता है। नीचे दिए गए पक्षियों की कौन सी प्रजाति झटके से अपने गर्दन आगे पीछे करती है? उल्लू, कौवा, बसंत गौरी, मैना। तो देखिए झटके से पीछे करना, आगे पीछे थ्री सिक्सटी घुमाने की जो प्रवृत्ति है उल्लू में सबसे ज़्यादा मैक्सिमम रोटेशन की होती है। तो मैक्सिमम अपने गले को रोटेट कर सकता है और थ्री सिक्सटी डिग्री तक करता है, ठीक है, जो कि हम लोग पढ़ चुके हैं, तो उल्लू कर सकता है। नीचे दिए गए सूची पर विचार कीजिए, कछुआ, घड़ियाल, कौवा, बत्तख, मछली, उनमें से कौन सा ऐसा एक दूसरे से भिन्न है? तो देखिए, अब देखिए कछुआ भी है उभयचर प्राणी है, पानी में भी रहता है, स्थल में भी रहता है। घड़ियाल भी उभयचर है। बत्तख जो है ये भी बाहर भी रहता है, पानी में ही मोस्टली रहता है, मछली भी पानी में ही रहती है। बत्तख पानी में ही रहता है, कभी कभी बाहर भी आ जाता है, ठीक है। लेकिन सबसे डिफरेंट कौन सा है? कौवा जो है हवा में उड़ने वाला बर्ड है, पक्षी है, तो डिफरेंट कौन होगा? कौवा। हमेशा जब भी इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं तो आप लोग ध्यान दीजिएगा, ठीक है। घरों के बारे में शेल्टर का टॉपिक है। राजस्थान में गांव के लोग मिट्टी के घरों और उनकी छतें कटीली झाड़ियों की होती हैं में रहते हैं, ठीक है, सही है। मनाली के घर बांसों के खंभों पे बने रहते हैं, नहीं ऐसा नहीं है, बांस के खंभों पे नहीं बने रहते हैं। और वुड की होती हैं जो घर जो होते हैं बांस के खंभों, बांस के खंभों मतलब जहाँ पे ज़्यादा बारिश होती है वहाँ पे बांस के खंभों का यूज किया जाता है। ले के पत्थर के दो मंजिले घर बनाए जाते हैं और नीचे मंजिल का ज़रूरत का सामान और जानवरों को रखने में ठीक है, ये सही है। A and C, A and C third option, ठीक है। अब हम लोग बात कर लेते हैं कि हाथी बहुत कम आराम करते हैं, यह एक दिन में लगभग दो से चार घंटे सोते हैं, सही है। बड़ा हाथी एक दिन में दो सौ के जी से अधिक पत्तियां और झाड़ियां खा लेता है। दो सौ से ज़्यादा तो नहीं खाता है, लेकिन लगभग डेढ़ सौ से पौने दो सौ के जी का जो ये पत्तियां खा लेता है, दो सौ से ज़्यादा ये सही नहीं है। और और इसे पानी और कीचड़ से खेलना बहुत भाता है, ठीक है, क्योंकि वो शरीर को ठंडक मिलती है। और झुंड में सबसे बड़ी जो हथनी होती है ये सभी फैसले लेती है, जी हाँ ये सही है। तो मेरे according second option will be right होगा, वो होगा आ, नहीं एक A C and D third option. लेकिन फिर भी आप लोग इस क्वेश्चन का आंसर को एक बार रीचेक कर लीजिएगा। अब हम लोग बात करते हैं कि तमिलनाडु के निकटवर्ती राज्य कौन कौन से हैं। तो जैसे कि हमारा मैप है तो ये इंडिया का मैप होता है, तो इधर क्या है, बे ऑफ बंगाल, बंगाल, इधर हिंद महासागर है नीचे पूरा, ये पूरा बे ऑफ बंगाल, नीचे जो है वो इधर हिंद महासागर, ठीक है। और इधर जो वाला पूरा जो एरिया है वो है अरेबियन सी, अरेबियन, ठीक है। नीचे इधर तमिलनाडु है, ठीक है। तो तमिलनाडु के निकटवर्ती राज्य कौन कौन से हैं, तो हम लोग देखेंगे कि ऊपर आंध्र प्रदेश है, केरल है और कर्नाटक है। आप उसको मैप को, इंडिया के मैप को देख लीजिएगा, क्योंकि मैप से लगभग दो क्वेश्चन जरूर आते हैं। तो ये सब चीज़ अब ध्यान रखिए कि अरेबियन सी किधर है, इधर है, अरेबियन सी इधर है, बे ऑफ बंगाल इधर, नीचे हिंद महासागर है, ठीक है। तो आ, कौन से निकटवर्ती राज्य, ये सब पूछ, दो तीन दो क्वेश्चन तो मिनिमम आते ही आते हैं, ठीक है। तो आंध्र प्रदेश, केरल और कर्नाटक इसके निकटवर्ती राज्य हैं। अब बात आती है कि एनसीएफ 2005 के अनुसार निम्नलिखित में से क्या प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन शिक्षण का उद्देश्य नहीं होना चाहिए?
अपने स्तर पर का उद्देश्य नहीं होना चाहिए। आ, ये अब इसमें देखिए एनसीएफ 2005 के अनुसार निम्नलिखित में से क्या प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन शिक्षण उद्देश्य का होना चाहिए? तो ये क्वेश्चन उन्होंने क्वेश्चन को उल्टा कर दिया है, ठीक है। तो इसमें आप लोग ध्यान से ऑप्शन को देखिए। विशेषतः प्राकृतिक व पर्यावरण के प्रति जो बच्चे की जिज्ञासा एवं सृजनात्मक को बढ़ावा देना है, ये तो मतलब एनसीएफ 2005 का मतलब उद्देश्य है। देखिए होता है अवलोकन, वर्गीकरण और निष्कर्ष निकालने वाले प्रक्रियाओं के माध्यम से बुनियादी संज्ञानात्मक और गत्यात्मक कौशल प्राप्त करने के ए, करने के खोजबीन से जुड़ी हाथों को करने वाले कार्यों में बच्चों को संलग्न करना, बच्चे प्राकृतिक, सांस्कृतिक और सामाजिक पर्यावरण के बीच बच्चे संबंधों को पहचानने और समझने में बच्चों को प्रशिक्षित करना, ये तो एनसीएफ 2005 का उद्देश्य है बच्चों को करना। पर्यावरण समझ के द्वारा बच्चों को सटीक और संख्यात्मक कौशल का विकास करना। जी हाँ, नहीं, ये नहीं है। मतलब कि ये बताया कि इसके अनुसार कौन सा चीज उद्देश्य नहीं होना चाहिए, तो ये फोर्थ ऑप्शन होगा कि पर्यावरण समझ के द्वारा आ, बच्चों में सटीक संख्यात्मक कौशल, इस संख्यात्मक सटीक कौशल डेवलप करने का उद्देश्य कभी भी एनसीएफ 2005 का नहीं रहा है, ठीक है। तो fourth option will be right, ठीक। तो ये था ईवीएस का मैराथन। ईवीएस में मैंने सारे चैप्टर्स को कवर किया, जो भी इम्पोर्टेंट फैक्ट्स हैं उनको सबको देखा, पूरा मैंने कंप्लीट जो सिलेबस उसको कवर किया है। साथ ही हम लोगों ने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को भी डिस्कस किया है, ठीक है, ताकि आपके जो कन्फ्यूजन है वो भी क्लियर हो जाए। अपने सजेशंस और कमेंट जरूर बताएं, ठीक है। Thank you so much.